मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी को नमस्कार, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो सेशन में। मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों, मैंने आपके तीन लेक्चर लिए और इन तीनों ही लेक्चर में कंप्लीट नंबर सिस्टम खत्म कराया। कंप्लीट नंबर सिस्टम आपका मेरे प्यारे बच्चों मैंने ख़त्म कराया है और मैं मीन्स में ऐसी उम्मीद करता हूं कि लगभग दो क्वेश्चन आपको यहीं से रखे मिलेंगे। दो क्वेश्चन मेरे प्यारे बच्चों आपको यहीं से रखे मिलेंगे नंबर सिस्टम जो मैंने कराया है। अब मेरे दोस्तों बारी आती है simplification की। यहाँ मेरे प्यारे बच्चों मैंने तीन क्लासें ली हैं, तीन क्लासें ली हैं। देखो मेरे दोस्तों, आप भी जानते हैं कि मेरी वीडियो के व्यूज़ कितने हैं, क्योंकि मैं एक ऑर्गेनिक टीचर हूँ और मैं किसी भी तरीके का फालतू fake views, fake like, fake subscriber उस तरीके के गेम में हम नहीं होते, तभी हमारी इतनी सारी वीडियो ट्रेंडिंग में आती है। और मेरा चैनल ऑर्गेनिक है, ना हमने किसी के सब्सक्राइबर आज तक खरीदे हैं, ना हमने खरीदे हुए चैनल पे ऐसा काम किया है कभी भी। तो ये आप सबकी जिम्मेदारी है कि जो हम एफर्ट यहाँ डाल रहे हैं उस एफर्ट को मेरे प्यारे बच्चों आप अप्रिसिएट करें। अगर आपको ठीक लगता है कंटेंट, केवल उसी सिचुएशन में आप लाइक करें, अदरवाइज लाइक ना करें, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको चीजें ठीक लग रही हैं तो मेरे प्यारे बच्चों आप शेयर करिए। अगर किसी क्वेश्चन में आपको कोई दिक्कत है तो मेरे प्यारे बच्चों आप उसे कमेंट के थ्रू आप मुझे बता सकते हैं, मैं उसका कॉन्सेप्ट वीडियो डाल के आपको उसे एक्सप्लेन कर दूंगा। तो आज मेरे प्यारे बच्चों SSC CGL CGL mains free batch, mains के फ्री बैच में आप सभी का स्वागत है। और मेरे प्यारे बच्चों आज मैं आपके साथ स्टार्ट कर रहा हूं simplification. देखिए, बहुत बार हम ऐसी गलती कर जाते हैं कि उन लोगों को मौका मिलता है जो लगातार बैचेस सेल कर रहे हैं, और उन लोगों को उतना एप्रिसिएशन नहीं मिलता जो फ्री ऑफ कॉस्ट बच्चों के लिए टॉप क्वालिटी की मेहनत कर रहे हैं। लेकिन कोई दिक्कत नहीं, आपको जो उचित लगे वैसा आप अपना स्टेप उठाइए। आइए मेरे प्यारे बच्चों, आज हम simplification स्टार्ट कर रहे हैं। मेरे प्यारे बच्चों simplification से मैं ये कह सकता हूं कि लगभग दो क्वेश्चन आपके मेंस में मिलेंगे तीस में से, और ये दो क्वेश्चन आपके हर हाल में सौ परसेंट करेक्ट हो, सबसे जल्दी हो। इसी कोशिश में आज हम simplification स्टार्ट कर रहे हैं और simplification का पहला सवाल आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं। पहला हम पांच छह सवाल बोर्ड मास पे ले रहे हैं जो आ रहे हैं, तो कोशिश करते हैं समझने की। देखिए यार, सबसे पहले ब्रैकेट सोल्व करनी चाहिए या ऑफ? सर पहले ब्रैकेट, ब्रैकेट को टेकेंगे तो ब्रैकेट में पहले होगा ऑफ सोल्व। ऑफ का मतलब होता है प्रोडक्ट, चार से चार गुना किया एक, चार को एक से भाग दिया चार, तो ये वाली वैल्यू आ गई चार। यहां आते जी, यहाँ डिवाइड का मतलब है इंटू साइन करोगे तो चार बटे एक आठ चौक बत्तीस, समझ रहे हैं ना, चार गुना आठ, और ये मेरे बच्चे एक बटे चार पलटोगे तो चार बटे एक, तो चार चौक सोलह, सोलह आठ एक सौ अट्ठाईस, तो ये वैल्यू आई एक सौ अट्ठाईस। और तो कहीं ब्रैकेट नहीं है, नहीं। अब सेटिंग बैठाते हैं आप। अब मेरे बच्चे ऑफ सोल्व होगा, ऑफ सोल्व करेंगे तो ऑफ का मतलब होता है गुना, तो छह दूनी बारह, तो ये वैल्यू वाली वैल्यू आई one minus three divide by बारह, प्लस में ये वाली ब्रैकेट सोल्व करके आया चार डिवाइड बाई आठ, प्लस में ये वाली ब्रैकेट सोल्व करके आया मेरे बच्चे 128 पूरी कहानी, और 128 को आठ से गुना कर रहे हो। हाँ जी, तो बाबू आठ से गुना करोगे तो सोलह आ जाएगा, तो ये वाली वैल्यू आई सोलह। आपने कहा जी ठीक है। अब अब मेरे बच्चे सबसे पहला काम क्या होना चाहिए सर? सबसे पहला काम हमारा होना चाहिए डिवीजन सोल्व। तो एक तीन को बारह से भाग देंगे एक बटे चार आएगा, जमा चार को आठ से भाग देंगे मेरे प्यारे बच्चों क्या आएगा, एक बटे दो आएगा, जमा सोलह आएगा। तो सोलह और एक सत्रह, और एक आधे में से एक चौथाई घटाएंगे तो मेरे बच्चे बचाएगा एक चौथाई, तो सत्रह से ही एक बटे चार मेरा आंसर होगा। सत्रह चौक अड़सठ और एक उनहत्तर बटे चार मेरा आंसर होगा। यानी मेरे प्यारे बच्चों ऑप्शन ए मेरा यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। आइए बाबू देखिए ध्यान से, हमें सबसे पहले सोल्व करना चाहिए मेरे प्यारे बच्चों किसको, ऑफ को। तो ऑफ यहाँ है तो आठों आठों चौसठ आना, यहाँ आएगा सिक्सटी फोर, इसको सेटल किया तो यहाँ ऑफ को सोल्व करोगे चार चौक सोलह। अब बस इसको धीरे धीरे सोल्व करते हैं मेरे बच्चे। इस विंडो को सोल्व करेंगे तो ध्यान देना आठ डिवाइड के साइन को इंटू में बनाएंगे तो एक बटे आठ और गुना में मेरे बाबू है सोलह। आपने कहा जी बिल्कुल ठीक है। यहां आ जाइए, यहां है आठ गुना में आठ और इस डिवाइड के साइन को इंटू करेंगे तो एक बटे चौसठ। तो देखो यार आठ आठ चौसठ से चौसठ कटा एक आया तो सात और एक आठ आया। यहाँ आठ से आठ गया तो आठ यहाँ था और सोलह यहाँ बचा, सोलह और आठ चौबीस, यानी ऊपर वाली वैल्यू मेरे प्यारे बच्चों बट्टे आई चौबीस के, मतलब चौबीस बटे समथिंग। अब नीचे ब्रेक करते हैं तो देखो ऑफ का मतलब गुना, तो चार चौक सोलह आया, तो चार को सोलह से भाग दोगे चार बटे सोलह यानी एक बटे चार। बहुत बढ़िया। अब यहाँ इतने हिस्से को देखिएगा तो इतने हिस्से को मेरे बच्चे देखें क्योंकि माइनस है। पहले आप ऑफ सोल्व करेंगे तो चार दूनी आठ, चार को आठ से भाग देंगे मेरे बच्चे कितना आएगा तो चार बटे आठ यानी माइनस एक बटे दो, तो माइनस एक बटे दो लिख दिया। अब इसे सोल्व करते हैं तो चार को चार से भाग दिया एक, एक को चार से गुना किया चार। अब इसे सोल्व करेंगे तो मेरे बच्चे ये आएगा माइनस में एक बटे चार इन दोनों को। हाँ जी, अब इधर सेट करोगे मेरे बच्चे तो चार है तो चार चौक सोलह, सोलह में एक गया पंद्रह बटे चार, तो ये वैल्यू आई मेरे भाई पंद्रह बटे चार। अब तीन पांचे पंद्रह, तीन आठे चौबीस, आठ चौक बत्तीस, तो आंसर आया बत्तीस बटे पाँच। पाँच से भाग देंगे छः पॉइंट समथिंग, और छः पॉइंट समथिंग मेरे प्यारे बच्चों केवल और केवल एक ही ऑप्शन है, दैट इज डी. तो मेरे प्यारे बच्चों ऑप्शन डी मेरा करेक्ट आंसर। देखिए बाबू पहले ब्रैकेट उठाते हैं, ब्रैकेट में छोटी ब्रैकेट उठाते हैं तो इसे सोल्व करेंगे। ऑफ का मतलब गुना, तो चार से चार गुना किया एक आया, चार को एक से भाग दिया चार, यानी ये ब्रैकेट सोल्व होके मेरे बच्चे चार दे रही है। अब आइए यहां, यहां मेरे बच्चे चार गुना आठ, इस डिवाइड के साइन को पलट के लिखेंगे तो चार बटे एक आएगा। आपने कहा जी बिल्कुल ठीक है। अब मेरे बच्चे ये कहानी आई इस ब्रैकेट की, गुना में था एक बटे आठ बाहर वाले हिस्सा, तो आठ से आठ काटा तो ये आया चार चौक सोलह, यानी यहां से यहां तक की वैल्यू आई सोलह। बिल्कुल ठीक है जी।
अब आइए बाबू यहां तक की कहानी, चार डिवाइड बाई आठ, तो डिवाइड के साइन को इंटू करेंगे तो एक बटे आठ, चार दूनी आठ, तो ये आया एक बटे दो, यहां आया था मेरे भाई सोलह। अब इधर सेटल करते हैं, यहां सिक्स ऑफ टू, पहले गुना करेंगे तो छह दूनी बारह, तीन को बारह से भाग देंगे मेरे बच्चे तो कितना आएगा, तो सर तीन बटे बारह यानी एक बटे चार माइनस एक बटे चार, और यहां क्या है सर आठ, तो ये आई मेरे बच्चे बड़ी ब्रैकेट। बहुत सुंदर जी, सेटल करोगे तो भाई सोलह और आठ कितना आया चौबीस, बिल्कुल ठीक है। एक बटे दो में से एक बटे चार घटाओगे मेरे बच्चे बचा एक बटे चार, यहां तक की कहानी तो आई है, यानी चौबीस चौक छियानवे और एक सत्तानवे बटे चार आया मेरे प्यारे बच्चों, ये वाली वैल्यू सत्तानवे बटे चार, ऑफ का निशान है यहाँ बाहर और ये एक बटे चौबीस, तो इसका मतलब पहले इसे गुना करेंगे तो उत्तर आ जाएगा सत्तानवे बटे छियानवे, यानी एक सही एक बटे छियानवे, जो कि मेरे प्यारे बच्चों ऑप्शन बी है। मेरे बच्चे मैं 2024 में जितने भी अच्छे अच्छे सवाल आए हुए हैं वो सारे के सारे आपको यहाँ बोर्ड मास के करा रहा हूं, सारे simplification के क्वेश्चन करेंगे। आइए देखिए यार दोस्त, सबसे पहले ब्रैकेट होगी, फिर ऑफ, ऑफ का मतलब पावर भी है और ऑफ का निशान भी, तो यहां सोल्व करते हैं भाई, पहले ब्रैकेट सोल्व करेंगे। तो ब्रैकेट सोल्व करोगे तो एक बटे दो को एक से भाग दोगे, एक बटे दो ही रहा और एक बटे दो में एक बटे दो जोड़ा तो एक आया, यानी सर जी ये ब्रैकेट जो सोल्व हो क्या ये एक आई, बिल्कुल ठीक है। अब ये था सर एक बटे चार, ये था सर एक बटे आठ और डिवाइड का निशान यहाँ पे। अब आते हैं यहाँ, अब मेरे बच्चे यहाँ डिवाइड पहले साइन सोल्व होगा तो तीन तीन नौ और एक दस बटे तीन, डिवाइड के निशान को मैं गुना करूंगा और दो बटे पांच करूंगा, यहां है गुना तीन बटे चार, मेरे बच्चे ये आया तीन चिंग अट्ठारह और दो बीस बटे तीन, डिवाइड को इंटू करेंगे तो ये तीन बटे बीस आएगा और गुना में मेरे बच्चे सात बटे छह। आपने कहा मामला सेट है। अब इसे क्रैक करते हैं। क्रैक करने के लिए भाई क्या करो, दस से काटोगे दो आएगा, दो से मेरे बच्चे दो गया, ठीक है जी, तीन से मेरे बाबू तीन गया और तीन से काटेंगे दो आया, तो ऊपर देखेंगे तो सात बचा और नीचे देखेंगे तो पांच चौक बीस दूनी चालीस है। तो ये वाली वैल्यू जो सोल्व होके दे रही है वो सात बटे चालीस है, ये वाली वैल्यू सोल्व होके एक दे रही है ये ऐसे, तो एक बटे आठ और यहाँ प्लस का निशान था, एक बटे आठ को एक से भाग दोगे तो यही रहेगा, तो ये आया एक बटे चार जमा एक बटे आठ जमा सात बटे चालीस। आप कहोगे सर सिंपल चालीस आंसर ले लो, मतलब एलसीएम ले लो, तो चार ढाई चालीस, दस यहाँ आएगा, आठ पंजे चालीस, पाँच यहाँ आएगा और सात यहाँ, सात और पाँच बारह और दस बाईस, बाईस बटे चालीस यानी ग्यारह बटे बीस अपना आंसर होगा और वो है अपना ऑप्शन ए। तो मेरे प्यारे बच्चों ऑप्शन ए मेरा यहाँ पे करेक्ट आंसर।
देखिए बाबू, सेम उसी तरीके से सवाल को करना। जो भी आपके 2020-24 में, माफ करिएगा, बढ़िया बढ़िया सवाल है बोर्ड मास के, मैंने सारे उठा लिए, क्योंकि जो पैटर्न चल रहा है उसी से रिलेटेड आपके पेपर में सवाल आने हैं। आइए सबसे पहले मेरे प्यारे बच्चों छोटी ब्रैकेट उठाओ, तो चार में से दो गया दो, चार में से मेरे प्यारे बच्चों दो गया दो। सबसे पहले ये वाली लाइन वाली ब्रैकेट सोल्व करेंगे, तो चार में दो गया दो, दो को छह से गुना किया बारह, बारह और नौ इक्कीस, ये वाली कहानी आ गई सोल्व होके इक्कीस। बहुत सुंदर सर। अब आइए जी और कहीं है तो यहां रही सर, सोलह में दस गया छह, तो सर ये आ गया छह, चौबीस को छह से भाग दिया तो आया चार। अब आइए यहां पे, तो मेरे बच्चे देखो एक बटे पांच है, डिवाइड के साइन को इंटू करेंगे तो पच्चीस बटे सात लिखेंगे। ये चीजें मन में करना, लिख के नहीं, मुझे समझाना, इसलिए मैं ऐसा कर रहा हूं। तो ये वैल्यू सोल्व होगी तेरी मेरे बच्चे पांच बटे सात, ये वैल्यू सोल्व होगी तेरी पांच बटे सात। इस ब्रैकेट को उठाएंगे तो भैया एलसीएम लेंगे सोलह, तो ये आएगा दस, दस और छह सोलह, समझ रहे हैं ना। ये सोलह एलसीएम लेंगे तो आठ दूनी सोलह, दो पांच दस और छह सोलह बटे सोलह कट के उत्तर आएगा एक, तो पांच बटे सात माइनस एक। अब जरा ध्यान देना कहानी को, ये है मेरे बच्चे nine divided by three by seven of ये वैल्यू आई मेरे बच्चे इक्कीस प्लस, यहां जब सोल्व करोगे तो पांच बटे सात माइनस एक करोगे तो सात एकम सात में से पांच गया दो बटे सात, तो ये आया माइनस दो बटे सात। अब मेरे बाबू पहले क्या सोल्व होता है ऑफ, फिर मेरी बात को ध्यान देना, मुझे समझाना है इसलिए मैं लिख के करा रहा हूं, आप तो जल्दी जल्दी वैसे करिए। तो सात तिया इक्कीस, तीन तिया नौ, और नौ को नौ से भाग दिया एक, तो एक माइनस दो बटे सात, तो वो आंसर वही आ जाएगा ऊपर वाले का पांच बटे सात, फाइव बाई सेवन। अब आते हैं नीचे, यहां तक की बात समझ में आई। अब आते हैं मेरे बच्चे नीचे। देखिए भाई इस सिस्टम को पहले ही सोल्व कर चुके हैं, नहीं इसको नहीं, सोलह में दस गया छह, छह को चौबीस से भाग दिया चार, ये पूरा सिस्टम सोल्व हो गया। अब आते हैं ब्रैकेट पे, तो सर बीस को चार से भाग देंगे पांच, पांच और पांच दस, दस में से एक गया नौ, ये वाली वैल्यू आई नौ, छत्तीस को नौ से भाग दिया ये वैल्यू आई चार, तो चार और चार आठ, तो उत्तर आया मेरे बच्चे आठ, तो पांच आठों सातों छप्पन, तो मेरे बच्चे मेरा आंसर होगा पांच बटे छप्पन, ऑप्शन बी मेरा करेक्ट आंसर आएगा। एडवांस नॉलेज आइए जी, ये मेरे प्यारे बच्चों अभी का जो सिलेक्शन फेज फोर वाली जो वैकेंसी थी सिलेक्शन पोस्ट वाली, उसका क्वेश्चन है। पहले ब्रैकेट उड़ाओ भाई, तो देखो यार आप इसे सोल्व करेंगे तो मेरे प्यारे बच्चों आप इस कहानी को जानते भी हैं कैसे कि ये एक है, ये माइनस दो है और माइनस एक बटे बारह है। कहानी समझा करो मेरे भाई, सही भी इनका मतलब यही होता है, दो जमा एक बटे बारह बाहर माइनस का था, तो इससे घटाओगे माइनस एक माइनस एक बटे बारह, यानी इसको लिखना चाहो तो माइनस एक सही एक बटे बारह लिख सकते हैं, नहीं तो जिसके पल्ले कम पड़ता है तो बारह दूनी चौबीस और एक पच्चीस बटे बारह एक में से घटाएंगे तो बारह एकम बारह में से पच्चीस गया, तेरह बटे बारह बचा। तो ये बचा माइनस तेरह बटे बारह, बाहर माइनस है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो पांच जमा तेरह बटे बारह। बहुत सुंदर। अब अब इस ब्रैकेट को उठाएंगे मेरे बच्चे, ऑफ का मतलब गुना, तो देखो आठ दूनी सोलह है, तीन पांच पंद्रह है, तो ये आया दो बटे पांच, तो ये छह बटे पच्चीस है। तो मेरे बच्चे डिवाइड के साइन को इंटू कर देंगे तो दो बटे पांच की जगह पांच बटे दो हो जाएगा। सर बिल्कुल ठीक है, हमें कोई दिक्कत नहीं भाई, पहले ब्रैकेट सोल्व होनी थी फिर डिवीजन होना था। अब सर देखेंगे ध्यान से तो पांचू पांचू पच्चीस और दो तिया छह, तो सोल्व होके देगा तीन बटे पांच, यानी पूरी कहानी सोल्व होके दे रही मेरे भाई तीन बटे पांच। पहले इतनी बात को ध्यान से समझो फिर आगे बताऊं। मैंने क्या किया, मैंने इसको सोल्व किया फिर डिवीजन लिया, इसको सोल्व किया फिर ब्रैकेट में माइनस था, इन दोनों को लिख दिया इस तरह। पहले इतने पॉइंट को समझो और कमेंट करो समझ में आया कि नहीं। अब देखो यार ध्यान से करना क्या है, आप या तो सबका एलसीएम ले लो मेरे बच्चे और एलसीएम लेके सोल्व कर दो, या ब्रैकेट के बाहर है साठ तो साठ को सबसे गुना कर दो। इसे गुना करोगे तो पांच बारह साठ, बारह तीन छत्तीस आएगा। इसे साठ से गुना करोगे तो मेरे बच्चे कितना आ जाएगा, तीन सौ आ जाएगा। और इसे साठ से गुना करेंगे तो बारह पंजे साठ, तेरह पंजे पैंसठ आ जाएगा। जोड़ेंगे तो छह पांच ग्यारह, छह तीन नौ एक दस, तीन और एक चार। अब हमसे कहा कि नीचे दिए गए व्यंजक से ए के अंकों का योग ज्ञात करिए, तो चार जीरो एक, यानी इसके सारे अंकों का योग आएगा पांच। मतलब इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो अंकों का योग पांच होगा। देखिए बाबू, सबसे पहले सोल्व करना चाहिए हमको क्या, ऑफ और ब्रैकेट के अंदर की कहानी। तो ब्रैकेट में ऑफ है तो दो से दो कटा, तीन से तीन कटा, एक कट के एक आ गया, तो ये ब्रैकेट सोल्व होके आ रही है मेरे भाई दो बटे तीन। ऑफ यहाँ है मेरे बच्चे नौ बटे पंद्रह। ध्यान देना, मुझे समझाना है इसलिए लिख के समझाना पड़ता है। यह डिवाइड का निशान है। अब इस ब्रैकेट को सोल्व करते हैं। ब्रैकेट में पहले ऑफ सोल्व होगा, ऑफ में चार से चार गया, तीन से तीन गया, तो एक आया तीन बटे चार को एक से भाग देंगे, तीन बटे चार गुना करेंगे तो नौ बटे सोलह। फिर आएगा मेरे बच्चे ऑफ। अब यहां सेटलमेंट करते हैं, ऑफ का मतलब गुना है जी। अब यहां गड़बड़ हो रही है क्या कि कट नहीं रहा, तो यहां आएगा चार दूनी आठ और यहां पच्चीस, तो यानी ये वाली वैल्यू आई पांच बटे चार डिवाइड बाई पांच बटे दो गुना, इसे सोल्व किया था तो मेरे बच्चे आया आठ बटे पच्चीस। बस अब सोल्व करोगे मेरे बच्चे किसे, डिवीजन को। तो जब डिवीजन को सोल्व करने जाओगे तो इंटू लगा के दो बटे पांच कर दिया करो डायरेक्ट, दो बटे पांच। अब देखो पांच से पांच कटा, चार दूनी आठ, तो ये उत्तर आया चार बटे पच्चीस। इतनी बात को समझिए और जितना हो सके प्रैक्टिस कर रखी है तो ही आप जल्दी से कर पाएंगे। अब मेरे बाबू यहां पे पहले ऑफ सोल्व होगा डिवीजन। सर कैसी बात कर रहे हो, ऑफ ऑफ का मतलब क्या होता है सर, गुना। तो देखो टेकते हैं सर, तीन तिया नौ, बिल्कुल ठीक है, तीन पांच पंद्रह, हाँ जी, तो सर ये आया दो बटे पांच। इसको थोड़ी देर बाद सेटल करते हैं।
इसे गुना करेंगे मेरे बच्चे तो देखें चार चौक तो आया सोलह, यह आया सर नौ बटे सौ। अगर मैं और आप राजी तो कोई क्या करेगा काजी, इसे इंटू बना देते हैं तो दो बटे पाँच गुना का निशान लगा के सौ बटे नौ करते रहे। अब पाँच बीस सौ बीस दूनी चालीस बटे नौ मेरे प्यारे बच्चों मेरा राइट आंसर है, यानी ऑप्शन डी चालीस बटे नौ मेरे बच्चे मेरा करेक्ट आंसर है। देखिए मेरे बच्चे बहुत ही प्यारा सवाल है, बहुत ही बढ़िया सवाल है, मजा आ जाएगा पढ़ के आपको। मैं इसे शॉर्ट ट्रिक में भी समझाऊंगा, डिटेल में भी समझाऊंगा, सारी चीजें समझाऊंगा। देखिए दो पॉइंट समझना मेरे भाई, अगर इस सवाल पे ध्यान दें तो पॉइंट कहाँ का है, एक पॉइंट यहाँ है सर, एक पॉइंट यहाँ पे है और एक पॉइंट यहाँ पे है, यानी डेसिमल में वैल्यू यहाँ है, यहाँ है, यहाँ है, और कहीं पे भी डेसिमल में वैल्यू नहीं। जो भी वैल्यू होगी वो कंप्लीट बेस की है, जैसे यहाँ तीन, यहाँ तीन, यहाँ तीन का बेस है, यहाँ तीन का बेस है, यहाँ तीन का बेस है, यहाँ डेसिमल, यहाँ डेसिमल, यहाँ डेसिमल। मुझे डेसिमल की कैलकुलेशन करनी है क्योंकि या तो मेरा आंसर डेसिमल में है या फिर नहीं है, तो मोटा मोटा अंदाजा यहां से चढ़ेगा। कैसे करें जी सोल्व? तो मैं ये जानता हूं कि यार यहाँ नौ है या इक्यासी है, बिल्कुल ठीक है। तो यार मेरी एक बात बताओ, इस इक्यासी को अगर मैं जीरो पॉइंट नौ की पावर दो बटे तीन गुना जीरो पॉइंट नौ की पावर दो बटे तीन कर दूं तो कोई दिक्कत है क्या आपको ऐसा लिखने में? मुझे सिर्फ ये बताइए इसमें दिक्कत है क्या? आप कहेंगे कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि सर नियम है कि ए की पावर m into B की पावर m में अगर पावर सेम है तो इसे हम चाहें तो a into B की पावर m लिख सकते हैं। और अगर थोड़ा दिमाग दौड़ाओगे तो पावर मैंने सेम करी हुई है तो इन्हें गुना करोगे तो नौ निम इक्यासी पॉइंट एट वन ही आ रहा है। ऐसा मैंने क्यों किया? मैंने इसलिए किया कि मेरा एक झंझट तो खत्म हो कम से कम। भाई पहले ही दुनिया भर के लफड़े हैं, एक को तो निपटाओ। लेकिन हर किसी के लिए सवाल को जल्दी करने का अपना तरीका होता है, आपको अपना तरीका चुनना है। मैंने ये कहानी क्यों नाराज हो रहा भाई, तो, तो मेरे बच्चे मैंने ये वाली कहानी हटा दी। अब ध्यान ये रखना कि हमारे पास सवाल में मेरे प्यारे बच्चों ये चीज खत्म हो गई और ये चीज भी खत्म कर दी मैंने, खत्म करके केवल इतना बचा है। अब यहीं से आपके उत्तर की तलाश पूरी होगी। कैसे? यहां है मेरे बच्चे 0.3 की पावर एक बटे तीन, इसे मैं पॉइंट तीन को तीन बटे दस लिख सकता हूं, तो तीन की पावर एक बटे तीन है और नीचे है दस की पावर एक बटे तीन। आपने कहा जी बिल्कुल ठीक है। इनको थोड़ी देर बाद में से टैकल कर रहा हूं, इसको समझा रहा हूं। 0.9 को लिख सकते हैं नौ बटे दस, तो पूरे की पावर दो बटे तीन, समझाने के लिए। तो नौ की पावर दो बटे तीन, तो नौ की पावर दो बटे तीन, आप कहोगे तो और आसान है ना, नौ को तीन की पावर दो लिख दो, बिल्कुल लिख देते, तो तीन की पावर दो, दो दूनी चार, तो हो जाएगा तीन की पावर चार बटे तीन और बटे में दस, दस की पावर दो बटे तीन। अब मेरे बच्चों एक बात समझना, सब ऊपर चला जाना है, क्योंकि माइनस प्लस में बदल जाएगा, प्लस माइनस में बदल जाएगा। लेकिन नीचे का देखोगे तो 10 की पावर एक बटे तीन गुना 10 की पावर दो बटे तीन, बेस सेम है, पावर ऐड हो जाएंगे, एक बटे तीन और दो बटे तीन को जोड़ेंगे तीन बटे तीन, यानी कट के उत्तर एक आया, यानी 10 की पावर एक, यानी इस सवाल के उत्तर के नीचे आएगा 10। और अगर नीचे 10 आएगा तो इसका मतलब इसका आंसर हर हाल में डेसिमल के एक डिजिट बाद होना है। और ऊपर किसी भी हालत में 10 बन नहीं सकता, क्योंकि 3 के बेस को किसी से गुना कर लो 10 नहीं बनने का। तो इसका उत्तर हर हाल में डेसिमल के बाद एक डिजिट होगा। ये आंसर नहीं होगा, ये आंसर नहीं होगा, ये आंसर नहीं होगा, आंख बंद करके ये आंसर होगा। दूसरी बात, अगर मुझे इसे सोल्व करना है तो मैं कैसे करूं, तो ये कहानी अगर आपको समझ में आ गई तो आगे सोल्व करना मैं सिखा देता हूं। देखिए यहां बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाएंगे, तो भाई 3 की पावर है एक बटे तीन जमा चार बटे तीन। आपने कहा जी ओके रिपोर्ट। बेटा ये है एक बटे सत्ताईस, इसको एक बटे सत्ताईस को क्या लिख सकते हैं, एक बटे तीन की पावर तीन, और पूरे की पावर क्या है एक बटे चार। तो इसे आप लिख सकते हो एक बटे तीन की पावर तीन बटे चार। और अगर एक बटे तीन की जगह तीन बटे एक करेंगे तो मेरे बच्चे पावर का में साइन बदल जाएगा, माइनस तीन बटे चार हो जाएगा। ये समझ बेसिक होनी चाहिए। नौ को तीन की पावर दो लिखेंगे, दो तीन छह, एक बटे तीन आया। आपने कहा सर सेट है मामला। अब आ जाइए नीचे, अब ये नीचे पावर माइनस ऊपर ले जाएंगे प्लस आ जाएगी, बिल्कुल ठीक है सर। अब मेरे बच्चे मुझे एक बात समझाना प्यार से, नीचे लिखा है एक बटे तीन की पावर माइनस दो, बिल्कुल लिखा है। अगर मैं इसे पलट दूं और पलट के तीन बटे एक कर दूं तो इसकी पावर क्या हो जाएगी, दो हो जाएगी प्लस का, बिल्कुल ठीक है। तो इसे तीन की पावर दो लिख सकते हो और तीन की पावर दो ऊपर जाएगी तो क्या हो जाएगा, माइनस। वाह सर बढ़िया। अब 243 को क्या लिखते हैं, तीन की पावर चार इक्यासी, तीन की पावर पांच होता है दो सौ तैंतालीस गुना पांच बटे चार, तो माइनस पांच बटे चार ऊपर जाएगा हो जाएगा प्लस, तो प्लस पांच बटे चार। अब ये कुल मिला के मेरे प्यारे बच्चों मेरा आंसर, और नीचे ध्यान रखना दस बना हुआ। आइए जी जोड़ते घटाते हैं, पहले इतनी बात समझो, हमने सारी चीजों को तीन बेस पे डाल दिया। अब जब जोड़ने जाओगे तो मेरे बच्चे देखो, जो बेस तीन है, यहां तीन है, यहां तीन है, यहां तीन है, तो प्लस में तो चार और एक पांच और एक छह, छह बटे तीन करेंगे क्या आएगा दो, तो यानी इनको सब सेटल करोगे तो उत्तर आएगा प्लस दो और यहां माइनस दो, खत्म कहानी। बहुत बढ़िया। अब मेरे बच्चों एक बात बताना, यहां है पांच बटे चार, यहां है तीन बटे चार, बिल्कुल ठीक है। तो पांच बटे चार माइनस तीन बटे चार, बेस सेम है चार चार, तो पांच में से तीन घटाएंगे मेरे बच्चे क्या बनेगा, तो आप कहेंगे दो बटे चार, दो बटे चार का मतलब बना एक बटे दो। तो इनको जोड़ोगे इस वाली नागिन को और इस वाली नागिन को तो आएगा एक बटे दो, और यहाँ एक बटे दो पहले से, तो एक बटे दो और एक बटे दो क्या आया एक, यानी ऊपर वाले कहानी को जोड़ोगे उत्तर आएगा एक, यानी तीन की पावर एक मेरा आंसर होगा, और नीचे बच रहा था दस, तो मेरा डेसिमल में आंसर होगा जीरो पॉइंट तीन। हमें सवाल सोल्व करना भी आना चाहिए, हमें पेपर में क्वेश्चन पे अप्रोच लेना भी आना चाहिए। देखिए भैया, पहले ब्रैकेट उड़ाओ फिर बाकी चीजें बाद में। सबसे पहला काम हमारा और आपका एक ही होना चाहिए कि हम ब्रैकेट उड़ा दें।
अगर हमने ब्रैकेट उड़ा दी तो सब कुछ हो जाएगा। इसको हटाता हूं ताकि जगह मिल जाए काम करने की। आइए आइए मेरे राजा, ओ राजा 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 करेजे में समा जा। पहले ब्रैकेट सोल्व करो भाई, तो 27 में 3 गया 24, 24 और 8 32, तो ये वाली वैल्यू आई मेरे बच्चे 32, यहाँ प्लस का साइन है तो ये आएगा 24, यहाँ लिख देता हूँ 24 डिवाइडेड बाई 3/8 ऑफ, इसको सोल्व किया तो 27 में 3 गया 24, 24 और 8 32। अब आप जानते हैं कि सर ऑफ का मतलब गुना होता है, तो आठ चौक बत्तीस आया, चार तीन बारह आया, चौबीस को बारह से भाग दिया दो उत्तर आया, यानी सर ये वाली जो सेटिंग है ये उत्तर लाके दे रही दो, बीच में प्लस का साइन। अब अगली ब्रैकेट पे चलते हैं सर, ब्रैकेट में भी ब्रैकेट है तो पहले इसको सोल्व करते हैं। ध्यान देना, इसे आठ दूनी सोलह करेंगे, दो पांच दस, सोलह बटे सोलह करेंगे मेरे बच्चे एक, तो ये वाली वैल्यू सोल्व होकर आंसर देगी वन। बहुत सुंदर। अब यहां आइए, यहां ग्यारह पंजे पचपन करें भाई, इसको भाग देना है तो दो बटे ग्यारह, डिवाइड की जगह इंटू लगा दूंगा तो पचपन बटे चार कोई गुनाह तो नहीं है ना सर, नहीं है, और माइनस में ये वाला एक, तो देखो यार दो दूनी चार, ग्यारह पंजे पचपन, तो पांच बटे दो आया, पांच बटे दो में से दो एकम दो, तो पांच में दो हो गया तीन बटे दो आया, यानी ये वाली वैल्यू सोल्व होके तीन बटे दो दे रही। आपने कहा जी बात पल्ले पड़ गई। पहले इतना आराम से समझो पॉइंट। हाँ जी, इसको हम मिटाते हैं। तो मेरे बच्चे दो दूनी चार और तीन सात बटे, भाई दो दूनी चार और तीन सात बटे दो मेरा आंसर है। अब नीचे वाले को सेटल, सबसे पहले इस वाली ब्रैकेट को, प्लस का निशान है तो पंद्रह में से सात गया मेरे बच्चे आठ, आठ को बत्तीस से भाग देंगे चार, यानी ये वाली नागिन आएगी चार। पंद्रह को तीन से भाग देंगे पांच, पांच और छह ग्यारह, ग्यारह और चार पंद्रह, यह आया पंद्रह। तो मेरे बच्चे पिचहत्तर डिवाइड बाई पंद्रह। देखिए मुझे समझाना इसलिए स्टेप वाइज लिख के बता रहा हूँ, आप तो सीधा करें। तो पिचहत्तर को पंद्रह से भाग दिया, पंद्रह पचहत्तर पाँच, पाँच और चार नौ, तो नीचे वाली वैल्यू आई नौ। तो मेरे प्यारे बच्चों मेरा आंसर जो आया सात बटे अट्ठारह है। है? देखना भाई कहाँ गड़बड़ हुई, सात बटे अट्ठारह। आपको क्या लग रहा है? मेरे हिसाब से सात बटे अट्ठारह कोई गलती नजर आ रही है? नहीं, तो इसका मतलब ऑप्शन में मिस्टेक है। वैसे पेपर का क्वेश्चन है, अब मुझे याद आ रहा है, और पेपर के क्वेश्चन में गड़बड़ हमारे टाइपिस्ट ने, विद्वान ने क्या कर दिया कि गड़बड़ यूं है कि सवाल ये है ही नहीं, यहाँ पे चेंज है इस ब्रैकेट में। सवाल ये है, जहां तक मुझे ध्यान है, आठ जमा दो गुना सात माइनस तीन, ये सवाल है। उसने सत्ताईस लिख दिया सीधा, है ना। वैसे भी गड़बड़ यूं है कि ये लाइन पूरी नहीं है, अगर ये पूरी होती तो ही तो ब्रैकेट बनती है, पूरी नहीं है तो मतलब डाटा में गड़बड़ है। यहाँ दो गुना सात होगा तो दो गुना सात करोगे तो ठीक आएगा, क्योंकि सात में तीन गया मेरे बच्चे चार, सात में तीन गया चार, चार दूनी आठ, आठ और आठ सोलह, तो तीन बटे आठ गुना सोलह करेंगे तो आठ दूनी सोलह, तीन दूनी छह, चौबीस को छह से भाग दोगे तो चार आएगा, तो यहां आएगा मेरे बच्चे चार। समझ रहे हैं ना, क्लियर है ना मेरा पॉइंट। तो यहां आ जाएगा कितना चार, चार दूनी आठ और तीन ग्यारह बटे दो आएगा, तो यहां फिर आएगा ग्यारह बटे दो, और ग्यारह बटे दो से नौ दूनी अठारह यानी ग्यारह बटे अठारह मेरा आंसर आ जाएगा। जब यहाँ आठ जमा दो गुना सात, तो सवाल में दिक्कत है, हमारा जो क्वेश्चन था उसके अकॉर्डिंग हमारा सात बटे अठारह ठीक है। रोज पढ़ाते ना, पता रहता कौन से क्वेश्चन का क्या था। आइए बताइए मेरे प्यारे बच्चों, बहुत बढ़िया सवाल। देखिए बाबू, सवाल ये कह रहा है कि एक बच्चे को इस सवाल का उत्तर निकालने को कहा गया, उसका उत्तर था छह बटे सात, उसका जो सही आंसर था वो मेरे बच्चे था छह बटे सात। अब कह रहा है जी उसका उत्तर तो था छह बटे सात, अब हमसे कहाँ गड़बड़ हुई, हमसे क्या गुनाह हुआ कि लुट गए तेरे प्यार में। आओ भैया जगह बनाते हैं काम करने की। देखिए ध्यान से, देखिए मेरे दोस्त, पहले ब्रैकेट सोल्व होगी, ऑफ तो बाद का काम है। तीन दूनी छह और एक, तीन दूनी पांच, अरे यार तीन दूनी छह और एक सात बटे तीन, माफ करिए, दो दूनी चार और एक पांच बटे दो, माइनस एक बटे छः, ये कहानी बनी। तो सोल्व करेंगे, एलसीएम आएगा छः, तीन दूनी छः, सात दूनी चौदह, दो तिया छः, पाँच तिया पंद्रह, और ये तो पंद्रह में से एक गया चौदह, चौदह अट्ठाईस बटे छः, अट्ठाईस बटे छः का मतलब बना चौदह बटे तीन, तो ये वाली वैल्यू सोल्व होकर देगी मेरे बच्चे फोर्टीन बाई थ्री। डिवाइड, तो तीन दूनी छः और एक सात बटे तीन इंटू तीन पाँच पंद्रह और दो सत्रह बटे तीन डिवाइड, इसको कहो तो यहीं सेटल करते, तीन एकम तीन और दो पाँच बटे तीन, ऑफ का मतलब गुना चार चौक सोलह और एक सत्रह बटे चार, चार चौक सोलह और एक सत्रह बटे चार। अब मेरे बच्चे इस डिवाइड के निशान को, इस वाले डिवाइड को अगर मैं इंटू कर दूं यहां, तो ये वाली कहानी पलट के लिखी जा सकती पूरी की पूरी, यानी समझ रहे हैं ना, पहले ऑफ सोल हुआ तो ऑफ सोल हुआ तो सत्रह वंजे पिचासी बटे बारह आया, तो ये आएगा बारह बटे पिचासी, यानी उल्टा लिखना पड़ेगा। तो देखो तीन चौक बारह आया और सत्रह पंजे पिचासी। ऐसे ही मेरे बच्चे यहां डिवीजन को अगर आपकी इजाजत हो तो इंटू कर दें, तो इंटू करेंगे तो ये कितना आ रहा था तीन बटे सात आ जाएगा, तो सेटल होगा सात दूनी चौदह, तीन से तीन गया, तो मेरे बच्चे यहां दो है और यहां था चार, तो दो चौक आठ बटे पांच आया ऊपर। पहले इतना पॉइंट क्लियर करो, अब मेरे बच्चे नीचे वाले टुकड़े को सोल्व करते पहले इतना पॉइंट क्लियर करो आराम से कि बात पल्ले पड़ी कि नहीं पड़ी। और भाई अगर मजा आ रहा है, देखिए मेरी कोशिश है हर हिस्से के हर कॉन्सेप्ट के टॉप टॉप क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस कर दिए जाएं। अब नीचे वाले पाइए, आपकी जिम्मेदारी है, अगर आपको पसंद आ रहा है तो चीजें बताइए, अप्रिशिएट करिए। यहां पहले क्या सोल्व करें सर, ऑफ। ऑफ सोल्व करेंगे तो देखो चार दूनी आठ और एक नौ बटे दो है, और यहाँ पांच तीन पंद्रह और एक सोलह बटे तीन है। तीन से काटेंगे तीन आएगा, दो से काटेंगे आठ आएगा, आठ तिया चौबीस, बिल्कुल ठीक है। तो ये वाली वैल्यू चौबीस आई, तो पाँच तीन पंद्रह और एक सोलह बटे पाँच है। डिवाइड की जगह इंटू करेंगे और चौबीस की जगह एक बटे चौबीस करेंगे जमा में। यहाँ पे भी सेम कहानी, तीन पाँच पंद्रह और एक सोलह बटे तीन गुना में मैं तीन बटे चार भाई, इंटू में तीन दूनी छः और दो आठ बटे तीन को पलट के लिखते हैं तीन बटे आठ, कोई नुकसान है नहीं सर। अब देखना भाई, आठ दूनी सोलह, दो दूनी चार, तीन से तीन निपटाया तो यहाँ आया बाबू तीन बटे दो, आठ दूनी सोलह, आठ तिया चौबीस, यहाँ आया मेरे भाई दो बटे पंद्रह। एलसीएम लोगे, यही आ रहा है ना भाई, तो एलसीएम लोगे तीस आएगा, तो पंद्रह दूनी तीस, दो दूनी चार, दो पंद्रह तीस, पंद्रह तीस पैंतालीस, तो यह आया मेरे बच्चे पैंतालीस और चार उनचास बटे तीस, ये वाली वैल्यू आई उनचास बटे तीस। एक बार बताना कोई गलती तो नहीं है, जल्दी से बताइए। अब कुल मिला के कहानी ये आई कि सर ऊपर वाली वैल्यू जो आई वो आठ बटे पांच आई और नीचे वाली वैल्यू ये आ गई, तो आठ बटे पांच रहेगी ऐसे ही, नीचे वाली वैल्यू पलट के लिखी जाएगी तीस बटे उनचास। कुछ होता है सोल तो करो यार, पांच छिंग तीस, छह अट्ठे अड़तालीस, तो यह आया मेरे बच्चे अड़तालीस बटे उनचास। जबकि एक्चुअल में उसका आंसर क्या था भाई, एक्चुअल में उसका आंसर जो था हमारा आया अड़तालीस बटे उनचास, जबकि उसका जो आंसर था वो छह बटे सात था। तो सवाल में हमसे वो ये कह रहा है कि भैया कुछ गड़बड़ हुई है तो बताओ क्या गड़बड़ हुई है, कितना ज्यादा कितना कम है वो अंतर बताओ। तो भैया उनचास है तो सात से नीचे गुना करो, सात से ऊपर गुना करो, तो ये आएगा बयालीस बटे उनचास या अड़तालीस बटे उनचास। तो बयालीस और अड़तालीस का डिफरेंस कितना है मेरे बच्चे, छह, तो डिफरेंस आएगा छह बटे उनचास, and that is option D. ये मेरे प्यारे बच्चों आपका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन डी मेरा करेक्ट आंसर होगा। ये मेरे प्यारे बच्चों एसएससी सिलेक्शन फीस का है, जो अभी अभी एग्जाम हुआ है 2024 में, उसका क्वेश्चन है। बोर्ड मास का सवाल ने पूछा कि जी इसकी वैल्यू बताइए मेरे बच्चे क्या होगी। देखिए यार बोर्ड मास के क्वेश्चन में लफेबाजी नहीं चलेगी, तुक्केबाजी नहीं, आपको सोल्व करना हो। कैसे सोल्व करें? सबसे पहले छोटी ब्रैकेट पकड़ो, छोटी दो ब्रैकेट है, एक ये है एक ये। पहले ऑफ होगा कि डिवीजन? सर ऑफ सोल्व होगा तो पांच गुना दो दस, चालीस को दस से भाग दिया चार, तो ये वाली वैल्यू आई चार पॉइंट।
पहले ऑफ सोल्व होगा कि डिवीजन? सर ऑफ, तो अट्ठारह दूनी छत्तीस, अट्ठारह दूनी छत्तीस, छत्तीस को नौ से भाग दिया मेरे बच्चे चार। अब मेरे बच्चे यहाँ प्लस में आठ। अब आपने एक चीज गौर की होगी कि चार से चार गया तो बचा कितना आठ। अब आते हैं इस बड़ी ब्रैकेट में, तो मेरे बच्चे बारह प्लस नौ डिवाइड थ्री, तो पहले डिवाइड होगा तो नौ को तीन से भाग देंगे तीन, बारह में तीन जोड़ा मेरे बच्चे पंद्रह और माइनस करेंगे आठ, पंद्रह में से आठ गया मेरे बच्चे कितना बचा सात, और यहाँ है छप्पन, छप्पन को सात से भाग देंगे मेरे बच्चे आंसर आया आठ। यानी यहां तक की कहानी का कैलकुलेशन का आंसर आ रहा मेरे बच्चे आठ। अब आते हैं आगे, देखिए यार सबसे पहले ऑफ, ऑफ का मतलब होता है गुना, पांच से काटेंगे पंद्रह, पंद्रह पांच पचहत्तर, पंद्रह दूनी तीस, तीस और सत्ताईस सत्तावन आया। बहुत सुंदर। अब यहां आते हैं मेरे बच्चे, देखिए यार अट्ठावन में से सैंतीस घटाएंगे तो आएगा मेरे बच्चे कितना इक्कीस, आठ में सात गया एक और पांच में तीन गया दो, तो तीन से काटेंगे सात और सात दूनी चौदह, चौदह और पांच मेरे बच्चे कितना आया उन्नीस, उन्नीस एकम उन्नीस, उन्नीस दूनी अड़तीस, उन्नीस तीस सत्तावन, तो ये आया मेरे बच्चे तीन। तो ये वाली वैल्यू सोल्व होने के बाद प्लस तीन आप उत्तर देगी तो मेरा आंसर आया ग्यारह। तो मेरे प्यारे बच्चों मेरा राइट आंसर होगा इलेवन। अब आते हैं इसी में आगे। मेरे प्यारे बच्चों ये सवाल है SSC CGL mains 2019 का। सारे सवाल बढ़िया उठाए हुए हैं, बहुत अच्छे अच्छे सवाल आपको यहाँ प्रैक्टिस के लिए मिल रहे हैं। करिए मेरे बच्चे। देखिए सबसे पहले आपको ब्रैकेट सोल्व करनी होगी, तो ब्रैकेट सोल्व करेंगे तो पहले ऑफ सोल्व करते हैं। पहले मैं प्यार से समझा रहा हूं, तीन एकम तीन और एक चार बटे तीन है, बिल्कुल ठीक है। यहां सोल्व करेंगे सात दूनी चौदह और छह बीस बटे सात है। ऑफ का मतलब गुना पांचू पांचू पच्चीस और तीन अट्ठाईस बटे पांच है। तो मेरे राजा सबसे पहला काम आपका होना चाहिए कि सर ऑफ को सोल्व करें, तो सात चौक अट्ठाईस और सर पांच चौक बीस, चार चौक सोलह, तो ये वाली वैल्यू सोल्व होके दे रही है मेरे बच्चे सोलह। अगर ये डिवीजन में सोलह है तो मेरे बच्चे मल्टीप्लीकेशन में क्या हो जाएगा, गुना में एक बटे सोलह। आपने कहा सर बिल्कुल ठीक है, चार से काटेंगे चार आएगा, चार तीन बारह, तो ये वाली वैल्यू सोल्व होके देगी एक बटे बारह। अब बीच में डिवीजन का साइन है जी, इसे बाद में टैकल करेंगे, पहले ब्रैकेट उड़ानी पड़ेगी। तो देखो यार यहाँ ब्रैकेट तोड़ेंगे तो चार दूनी आठ और एक नौ बटे दो, ऑफ का मतलब गुना और पांच तीन पंद्रह और एक सोलह बटे तीन। तो देखिए यार तीन तिया नौ और दो आठे सोलह, आठ तिया चौबीस आया। ये है पांच छिंग तीस और दो बत्तीस, तो बत्तीस बटे पांच। डिवाइड करना है चौबीस से, तो डिवाइड की जगह इंटू लगाएंगे बटे चौबीस, तो आठ तीय चौबीस, आठ चौक बत्तीस, तो मेरे बच्चे ये सोल्व होके आएगा चार बटे पंद्रह। तो ये वाली ब्रैकेट मेरे प्यारे बच्चों सोल्व होके देगी चार बटे पंद्रह। हाँ जी, बिल्कुल धीरे धीरे एक एक चीज समझा के चल रहा हूँ। रिकॉर्डेड मीन्स में सारी वीडियो इसीलिए डाल रहे हैं ताकि आप अपनी स्पीड के हिसाब से चीजों को चलाएं। अब देखिए मेरे बच्चे यहाँ ऑफ है तो ये पांच बटे नौ है, पहले ऑफ को सेटल करना हो गुना में, पांच एकम पांच और एक छह बटे पांच, पांच से पांच गया, तीन दूनी छह, तीन तिया नौ, सर ये आया दो बटे तीन, बिल्कुल ठीक है। अब ध्यान देना यहां है तीन बटे चार, यहां तीन दूनी छह और दो आठ बटे तीन, बिल्कुल सही है। और ये है डिवीजन, डिवीजन को अगर इंटू करेंगे तो उत्तर आया था दो बटे तीन, अब पलट के लिखेंगे तो तीन बटे दो। आपने कहा सर बिल्कुल ठीक है, तीन से तीन गया, चार दूनी आठ से आठ गया, तीन आया, तो इंटू में आया मेरे प्यारे बच्चों यहाँ तीन और इक्वल टू मेरे प्यारे बच्चों वन प्लस के। हमने कहा जी यहां तक की बात अपने को पल्ले पड़ती है। अब मेरे बच्चे आप ये बात जानते हैं कि एक बटे बारह पहले मुझे सोल्व करना चाहिए डिवीजन, डिवीजन को मल्टीप्लाई करेंगे तो बारह बटे चार लिखेंगे और गुना में करेंगे मेरे बच्चे तीन, तीन से काटेंगे तीन चौक बारह है, सर बात तो सही है, इक्वल टू वन प्लस के। अब मेरे बच्चों ये तो तय है कि आया पंद्रह बटे सोलह, यानी इसका जो उत्तर आया वो एक से छोटा आया, लेकिन सारे ही माइनस में तो इसलिए वो छटनी होगी नहीं, तो सोल्व करना पड़ेगा आपको। देखिए ये आया पंद्रह बटे सोलह, एक इधर आएगा तो माइनस एक जमा पंद्रह बटे सोलह, तो इसे सोल्व करके लिखोगे तो माइनस एक बटे सोलह आ जाएगा, यानी के की वैल्यू मेरे प्यारे बच्चों माइनस एक बटे सोलह आ जाएगी। इतनी बात समझिए। अब मेरे दोस्तों इसको अगर आपको डेसिमल में कन्वर्ट नहीं करना आता तो आप ये बात जानते होंगे कि ये है दो की पावर चार, तो पाँच की पावर चार से ऊपर गुना कर दो, पाँच की पावर चार से नीचे गुना कर दो, कहानी सेट हो जाएगी। ऊपर आ जाएगा छह सौ पच्चीस और मेरे प्यारे बच्चों नीचे आ जाएंगी चार जीरो, कितनी आ जाएंगी चार जीरो, अगर चार तीन और एक चार जीरो, तो इसका मतलब इसका आंसर जो आया वो आया माइनस में जीरो पॉइंट जीरो छह दो पाँच। अब हमें देखना है कि छह दो पाँच किसके बीच में आएगा, माइनस का zero point zero six two five किसके बीच में आएगा, तो मेरे बच्चे ऑप्शन ए के बीच में आएगा। किसके बीच में? ऑप्शन ए के बीच में, और यही आपसे सवाल में पूछा था। देखिए मेरे बच्चे यहां अगर आप ध्यान देंगे तो 369 रिपीट कर रहा है, 369 369, तो n का मतलब है 0.369। इसकी फ्रैक्शन बनाएंगे मेरे बच्चे तो 369 अपॉन में ट्रिपल नाइन। अब आप कहेंगे जी ऊपर वाला नंबर 9 से भाग जा रहा है तो 9 चौक छत्तीस, नौ एकम नौ, और यह आया 111। ऐसे इसे देखेंगे तो ये 531 531 ये भी जा रहा है, इसकी फ्रैक्शन बनाएंगे तो ये बनेगी 531 बटे नौ सौ निन्यानवे। इसे भी ध्यान दोगे मेरे बच्चे तो 9 से जा रहा है, पाँच तीन आठ एक नौ, तो नौ पाँच पैंतालीस, कितना बचा मेरे बच्चे आठ आठ नौ निम इक्यासी, उनसठ बटे एक सौ ग्यारह। अब मुझे सवाल में कह रहा है कि इन वैल्यू को पलट दो, यानी वन बाई एन क्या हो जाएगा मेरे बच्चे एक सौ ग्यारह बटे इकतालीस, और ये हो जाएगा एक सौ ग्यारह बटे उनसठ। अब मेरे प्यारे बच्चों ये बात तो तय है कि जो भी मेरा आंसर होगा वो 111 का मल्टीपल होगा ही होगा, उसके बिना बात बनेगी ही नहीं है, पहली चीज। दूसरा, जब मैं जोड़ूंगा मतलब तो एलसीएम लूंगा तो एलसीएम इकतालीस और उनसठ दोनों प्राइम नंबर है, तो जो भी एलसीएम होगा उसका इकाई अंक नौ होगा। आप कहेंगे बिल्कुल सही है। तो ये देखो बटे में नौ किसके आ रहा है, इसके आ रहा है, इसके आ रहा है, इसके आ रहा है, नहीं केवल एक ही ऑप्शन है। तो मेरे प्यारे बच्चों ये मेरा डायरेक्ट आंसर आ गया, तो ऑप्शन ए मेरा यहाँ डायरेक्ट आंसर। और ये सवाल है मेरे प्यारे बच्चों SSC CGL mains 2022 का।
आइए जी, यहां कह रहा है देखिए A cube plus B cube, यहां कह रहा है A square plus B square और माइनस लिखा होगा मेरे बच्चे हर हाल में ए बी। देखिए हमें गुना करने की जरूरत नहीं है, चेक करने की जरूरत है। ये हो गया ए स्क्वायर, ये हो गया बी स्क्वायर। ये ए बी क्यों होगा? देखो अगर मैं तीन की सात से गुना करूंगा तो तीन सात इक्कीस यूनिट डिजिट क्या आएगा, एक, और वही आ रखा है। इसका मतलब ये है A cube plus B cube, नीचे है A square minus A B plus B square. तो A cube plus B cube का मेरे प्यारे बच्चों फार्मूला होता है ए प्लस बी इंटू में A square minus A B plus B square. अब मजे की बात यह कि ये वाली चीज तो नीचे है ही, तो कट जाएगी, तो आंसर आएगा ए प्लस बी, यानी दो सौ तिरपन जमा दो सौ सैंतालीस। तो दो सौ तिरपन और दो सौ सैंतालीस को मेरे प्यारे बच्चों जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा? तो आप कहोगे दो सौ तिरपन और दो सौ सैंतालीस आया सर पांच सौ, तो ऊपर आएगा पांच सौ। लेकिन समस्या क्या थी कि सर यहां था दो सौ तिरपन, यहां था पच्चीस पॉइंट तीन, तो इसको कैसे सेटल करें डेसिमल को? तो मेरे प्यारे बच्चों मैं क्या करता हूं, सौ से ऊपर गुना करता हूं, सौ से नीचे, तो सौ से नीचे गुना करूंगा तो कट जाएगा, सौ से इधर गुना करूंगा डेसिमल हट गया, सौ से इधर गुना करूंगा डेसिमल हट गया, तो ऊपर सौ से गुना कर दूंगा। यानी इस कहानी को अगर लिखना हो इस फॉर्मेट में तो हम ऐसे लिख सकते हैं पचास गुना में दस की पावर तीन, क्योंकि चार जीरो था, तीन यहां एक यहां, तो मेरे प्यारे बच्चों के का जो मान आएगा वो तीन आएगा, तो ऑप्शन ए मेरे प्यारे बच्चों मेरा राइट आंसर। हाँ जी, ये सवाल भी एसएससी सीएचएसएल मेंस का दो हज़ार बाईस का सवाल है। बहुत सारे बच्चे ये सोचते हैं कि सीएचएसएल मेंस अलग से पढ़ना है, नहीं, यहां जो मैं आपको करा रहा हूं उसमें सारे क्वेश्चन अच्छे अच्छे डाल रहा हूं। देखिए मेरे बच्चे, ये सवाल बहुत ही प्यारा सवाल है। ये सवाल है हरियाणा सीईटी दो हज़ार बाईस का। मेरे बच्चे आप वीडियो पे कमेंट नहीं करते, लाइक नहीं करते, लेकिन हमारी मेहनत तो देखिए, उसके बावजूद भी आपका व्यवहार रूखा है, लेकिन फिर भी मेहनत देखिए हम कहां कहां से सवाल पिक करके ला रहे हैं आपके लिए। रेंज देखिए, देखिए सवाल ने ये पूछा कि भैया इसका वर्गमूल निकालो, तो इसका वर्गमूल कैसे निकलेगा कि भैया जो भी इसका उत्तर आएगा उसका वर्गमूल निकाल देंगे। अब मजे की बात यह है कि इसका उत्तर जो भी होगा वो इनका स्क्वायर होगा, यानी एक का वर्ग एक होगा, दो का वर्ग चार हो सकता है, तीन का वर्ग नौ हो सकता है, चार का वर्ग सोलह। यानी इस पूरी कहानी का उत्तर या तो सोलह होगा या नौ होगा या चार होगा या एक होगा, इनमें से एक आंसर होगा। आपने कहा हाँ सर ये बात सही है, लेकिन मेरे प्यारे बच्चों देखिए अगर मैं इसे डिटेल सोल्व कराऊं तो पहले डिटेल सोल्व करा देता हूं। कैसे कि एक में से जीरो पॉइंट सात पांच घटाएंगे तो मेरे बच्चे कितना बचेगा, जीरो पॉइंट दो पांच, और ऊपर है पिचहत्तर का क्यूब यानी zero point seven five, zero point seven five, सिर्फ समझाने के लिए इंटू में जीरो पॉइंट सेवन फाइव।
मेरी बात समझ रहे हैं? अब 25 से काटेंगे तो डेसिमल से डेसिमल 25 तीन पिचहत्तर। एक तो तरीका है ये वाला मेरे प्यारे बच्चों। दूसरा ये तरीका है, बड़े ध्यान से मेरी बात को सुनना, क्या इसे मैं ए मान ले रहा हूं, इसे मैं बी मान ले रहा हूं, कोई नाराजगी नहीं, तो ए माइनस बी। अब मैं पूरे को सोल्व कर रहा हूं, मैं पूरे को सोल्व कर रहा हूं, तो पूरे को सोल्व करूंगा तो मेरे बच्चे नीचे एलसीएम आएगा ए माइनस बी, बिल्कुल ठीक है। मैंने 0.75 को क्या माना हुआ बी, तो ये हो गया बी क्यूब। अब ए माइनस बी को इससे गुना करेंगे तो ये आ जाएगा पहले यहां ए माइनस बी, फिर ये है मेरे बच्चे A square plus B square plus A B, तो ये हो गया A square plus B square plus A B. भाई मैंने क्या किया, इसको ए माना, इसको बी माना, लिख दिया। अब अब अगर ध्यान से देखेंगे तो मेरे बच्चे ये फार्मूला है A minus A cube minus B cube का, तो A cube minus B cube का फार्मूला है। अब बी क्यूब से बी क्यूब कट जाएगा तो ऊपर बचेगा ए क्यूब, ए क्यूब का मतलब मेरे बच्चे कितना है एक, और नीचे कितना बचेगा मेरे बच्चे ए माइनस बी, यानी एक में से 0.75 घटाए तो 0.25। अब पॉइंट हटाएंगे तो दो जीरो ऊपर, तो पच्चीस चौको सौ और चार का वर्गमूल आएगा मेरे प्यारे बच्चों दो, यानी ऑप्शन बी मेरा यहाँ राइट आंसर है। ये तो है मेरे बच्चे सवाल को करने का डिटेल तरीका। दूसरा था कि मैं सबको सोल्व करूं, लेकिन मैं एक बात आपको कहना चाह रहा हूं, आप नाराज हैं हमसे किसी न किसी बात पे, तभी आप हमारी वीडियो को शेयर नहीं कर रहे, उसी नाराजगी को दूर कर रहा हूं। ये हरियाणा सीईटी का क्वेश्चन है मेरे बच्चे। हम एक बात तो यहां से समझ गए थे क्या कि सर इस पूरी कहानी का उत्तर एक से तो बड़ा आएगा। देखो इस पूरी सेटिंग का उत्तर कितना आएगा ये बताओ, तो आप कहेंगे सर इस पूरी सेटिंग का उत्तर हर हाल में एक से तो बड़ा ही हो। क्यों? क्योंकि सर एक में ही तो कुछ जोड़ रहे हैं, एक में ही तो कुछ जोड़ रहे हैं, तो एक से तो बड़ा आएगा। आपने कहा तो एक से बड़ी वैल्यू कोई है और ये वाली वैल्यू भी इसके अंदर कुछ जोड़ेंगे, ये भी कुछ जोड़ेंगे, कितनी वैल्यू मुझे नहीं पता, लेकिन ये तो तय है कि एक से बड़ी वैल्यू का वर्गमूल निकालेंगे तो एक तो नहीं आएगा, इसलिए मेरा आंसर नहीं था, ये मेरा आंसर नहीं था, ऑप्शन ए मैंने काट दिया। अब कहीं से भी आपको यह दिखाई दे रहा है कि इसका पूरे का उत्तर 16 आ जाएगा, भाई ये एक है, ये चार अंकों पे पॉइंट चला जाएगा, ये दो अंकों पे पॉइंट जोड़ भी लूंगा तो ज्यादा से ज्यादा डेढ़ बन जाएगा, इसका एक और डेढ़ ढाई बन जाएगा, और इसे सोल्व करोगे तो मेरे प्यारे बच्चों क्या ये 16 बन पाएगा? आप कहेंगे नहीं, यानी 16 भी बनना मुश्किल है और 9 भी बनना मुश्किल है, क्योंकि ये ये टोटल ही वैल्यू डेढ़ ढाई बनेगी और ऊपर से इसको सोल्व कर लेंगे तो किसी भी हालत में मेरे प्यारे बच्चों वैल्यू हमारी 9 या 16 नहीं बैठेगी। तो तीन ऑप्शन मेरे कट गए, तो बी ऑप्शन मेरा डायरेक्ट वैसे भी आंसर दिखाई दे गया था कि भैया एक दो तीन चार थे, चार और तीन दिखाई नहीं दे रहे क्योंकि बहुत लेंदी है, एक वैसे ही कट गया कि एक से बड़ी वैल्यू में कुछ जोड़ेंगे तो उत्तर एक कभी भी नहीं आएगा वर्गमूल निकालने पे, है ना। तो मेरे प्यारे बच्चों इस सवाल को हम वैसे ही डायरेक्ट कर सकते थे। आपकी नाराजगी को दूर करने की पूरी जी जान लगा के कोशिश करेंगे। आइए मेरे बच्चे यहां ध्यान दीजिए मेरे बच्चे, ए ए ए क्या हुआ जी, ए क्यू।
बी बी बी, ये हुआ बी क्यूब। मैं सिर्फ समझाने की कोशिश कर रहा हूं और कुछ नहीं। तो मेरे प्यारे बच्चों ऊपर लिखा है A cube plus B cube, नीचे क्या है ए स्क्वायर, ये क्या है मेरे बच्चे बी स्क्वायर, ये क्या है जी ए इंटू बी, ये प्लस का साइन है, ये माइनस का साइन है। तो ऊपर हमें ये कहानी तो पता चल गई, A cube plus B cube का फार्मूला खोलेंगे तो ए प्लस बी और फिर आएगा A square minus A B plus B square, वो कट जाएगा तो ऊपर बचेगा ए प्लस बी, यानी 777 जमा 423 बचेगा। तो 777 में 423 जोड़ोगे मेरे प्यारे बच्चों तो उत्तर आएगा 77 और 23 आ जाएगा 100, मतलब 800, 804, 1200 आंसर आएगा। ये बात तो ठीक है। अब लास्ट वाले हिस्से को सेटल करते हैं कि सर 77 में से 47 घटाएंगे कितना बचा मेरे प्यारे बच्चों 30, तो ये आया एक बटे तीस, तीस से इसे काटेंगे मेरे बच्चे ये आया 40। तो मेरे प्यारे बच्चों मेरा राइट आंसर है 40। देखिए अगर आपको जहर ही खिलाया जाए सवालों के रूप में, मतलब जहर सवाल करा दिए जाए जो कुछ लोग कराते हैं, तो शर्म नहीं आती आप लोगों को इस चीज को पढ़ने में। अरे भाई मैं वही सवाल करा रहा हूं जो cgl mains में आए हुए हैं, वही चीजें पढ़ा रहे हैं जो आपके पेपर में आएंगे, एक एक चीज साफ सुथरी करा रहे हैं, लेकिन आपको पैसे भरने हजार हजार दो दो हजार रुपए ऐसी जगह पे जहां कोई रिलीवेंस नहीं है, जहां से एक्चुअल में कोई बच्चा सेलेक्ट नहीं होता है। भाई थोड़ा दिमाग दौड़ाओ, हवाबाजी मत आओ, समझ के चलो। ये है मेरे प्यारे बच्चों एसएससी सीएचएसएल मेंस का सवाल। देखिए यार ये एक बेसिकली टाइप है और इस टाइप का आप मतलब जानते हैं कि इसका तरीका ये रहता है इस सवाल को डिटेल करने का कि ये है ए, दो को मैं मान रहा हूं ए, तो ये है मेरे बच्चे दो ए की power one by three plus one. ये क्या है सर? ये है दो की पावर दो बटे तीन। भाई क्यूब रूट फोर को मेरे राजा हम क्या लिख सकते हैं? क्यूब रूट फोर को लिख सकते हैं चार की पावर एक बटे तीन, और चार को क्या लिख सकते हैं? दो की पावर दो की पावर एक बटे तीन, और इस कहानी को हम लिख सकते हैं दो की पावर एक बटे तीन का वर्ग। आपने कहा सेटअप। तो मेरे भैया कहानी ये है कि ये वाली जो वैल्यू है ये है basically a raise to power one by three का वर्ग स्क्वायर, और वन को मैं वन का वर्ग लिख दूं, कोई दिक्कत है? आप कहेंगे जी ना कोई दिक्कत नहीं। तो मेरे बाबू एक बात बताना, बल्कि मैं इसका नाम ए की जगह एक्स रख देता हूं ताकि आपको जो फार्मूला है वो तुरंत याद आ जाए। तो इसे मैंने एक्स मान लिया और इसे मैंने एक्स की power one by three. X क्या माना हमने? क्यूब रूट टू को माना। तो मेरे बच्चे मैं कह रहा हूं कि ये x की power one by three a हो गया तो ये ए स्क्वायर आ गया। हाँ जी, इसे मैंने b मान लिया तो बी स्क्वायर आ गया, और इसको हम लिख सकते हैं गुना एक करके, यही रहेगा, तो ये आ गया ए बी।
तो मेरे बच्चे अगर a square plus a b plus b square आ गया तो फार्मूला बनाने के लिए यहां किससे गुना करना पड़ेगा, ए माइनस बी से। आप कहेंगे क्यों, क्योंकि तभी तो ये पूरा सेटिंग बैठेगी फार्मूले की। आपने कहा सही है। तो भैया ए माइनस बी से नीचे गुना करना होगा तो ए माइनस बी से ऊपर गुना करना होगा। आपने कहा ठीक है। तो ए क्या माना हुआ था, एक्स, यानी दो की पावर एक बटे तीन, तो ऊपर गुना करोगे दो की पावर एक बटे तीन और बी का मतलब था एक, तो ऊपर तो उत्तर आ जाएगा मेरे बच्चे cube root two, cube root two और माइनस वन, और नीचे क्या होगा, a minus b a square plus a b plus b square, a cube minus b cube. A क्या माना हुआ आपने, दो की पावर एक बटे तीन, तो a cube minus b cube का फार्मूला, और बी क्या है भैया वन, वन का क्यूब, तीन से तीन कट के आया दो, दो में से एक गया एक, तो आंसर आया एक, तो नीचे एक आ गया। तो ये मेरे प्यारे बच्चों मेरा राइट आंसर है cube root two minus one. अब बात आती है कि ऐसे सवालों को हम पेपर में कैसे टैकल करें। देखिए मैं आपको यहां स्पष्ट रूप से एक बात समझाना चाह रहा हूं, पेपर में आपको कुछ नहीं करना है बाबू। ऐसे हर एक सवाल में एक विशेष चीज रहेगी जो आपको देखने को मिलेगी, और वो ये कि जो यहां नंबर लिखा होगा ना, हर हाल में उसका वर्ग यहां लिखा होगा, जो नंबर यहां लिखा होगा उसका वर्ग आपको हर हाल में यहां लिखा मिला। अगर मेरे प्यारे बच्चों वर्ग वाला और एक लिखा होगा तो ये एक का वर्ग, ये इसका ए का वर्ग हो जाएगा, ये बी का वर्ग। अगर यहां प्लस है, अगर मेरे राजा यहां प्लस है, तो ऊपर जो उत्तर आएगा ना वो आ जाएगा ये वाली वैल्यू क्यूब रूट टू और माइनस वन, ध्यान देना। और अगर मेरे बच्चे यहां माइनस होता तो ऊपर उत्तर आता root cube root two plus one, उल्टा साइन चलना है। और नीचे क्या आ जाना है मेरे बच्चे, अगर यहां प्लस है तो फार्मूला लगेगा क्यूब रूट टू का क्यूब माइनस वन का क्यूब। इसे सोल्व कर देंगे, वो मेरा डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे ये तो सेम ही सवाल हो गया, अगर इसको जैसे सोल्व करें तो ये अभी सोल्व किया था तो क्या आ रहा था सर, ये आ रहा था cube root two minus one, और इस चीज को कंपेयर कराया उसने इससे, a cube root four b cube root दो जमा सी। तो मेरे प्यारे बच्चों जब कंपेयर करेंगे तो ये देखो क्यूब रूट फोर यहां है नहीं, तो इसका मतलब ए का मान हर हाल में जीरो रहा होगा। क्यूब रूट दो यहां है, है तो यहां क्यूब रूट दो का कोएफिशिएंट बी है, तो यहां क्यूब रूट दो का कोएफिशिएंट एक, तो बी का मान मेरे बच्चे एक रहा होगा। और यहाँ कांस्टेंट वैल्यू है सी, सी का मान माइनस वन रहा होगा। तो ये मेरे प्यारे बच्चों ए बी सी की वैल्यू आ गई, तो ए का मान जीरो है, बी का वैल्यू वन है और सी की वैल्यू माइनस वन है, सबको जोड़ेंगे आंसर आ जाएगा जीरो। मैं आपको क्या समझा रहा हूं, ऐसे हर टाइप के सवाल में जब भी ऐसा सवाल आपको मिलेगा तो यहां जो भी नंबर होगा क्यूब रूट का निशान लगा होगा, यहां ए स्क्वायर होगा, यहां क्यूब रूट ए होगा और यहां प्लस वन होगा। ऐसे दो सवाल बनेंगे मेरे राजा। देखिए अगर यहां प्लस है तो इसका आंसर हर हाल में cube root a minus one ऊपर होगा और नीचे क्यूब रूट ए का क्यूब माइनस वन का क्यूब, कुछ भी हो सकता है। लेकिन मेरे बच्चे अगर यहां माइनस वन है, मतलब माइनस का निशान है, तो इसका आंसर हो जाएगा, ऊपर आएगा cube root a plus one और नीचे आएगा मेरे बच्चे क्यूब रूट ए का क्यूब प्लस वन का क्यूब। ये डायरेक्ट मेरे प्यारे बच्चों इसकी शॉर्ट ट्रिक है जो आपको याद रखनी है ऐसे हर सवाल में। ये सवाल मेरे प्यारे बच्चों आपको रामबाण है, ये सवाल सीडीएस 2021 में आया हुआ है मेरे बच्चे, और इससे पहले सेम ही सवाल आपका एसएससी सीएचएसएल मेंस में आया हुआ है। हमें कोई जहर सवाल नहीं करना, बढ़िया चीजें पढ़नी है जो काम आए। फिर भी किसी भाई को पैसे फूकने का शौक हो तो शौक से पैसे फूके, मुझे कोई दिक्कत नहीं। इस सवाल को बताइए मेरे प्यारे बच्चों, सेम ही सवाल आपने देखा सीएचएस ना cgl mains में आ गया। अब यहां आपको एक चीज समझनी होगी क्या, कि मैं तीन की पावर एक बटे तीन को ए मान रहा हूं सिर्फ समझाने के लिए, ताकि आपको कॉन्सेप्ट पल्ले पड़ जाए, और दो की पावर एक बटे तीन को मेरे बच्चे मैं बी मान रहा हूं। आपने कहा ठीक है, तो ध्यान से देखो ये क्या कहानी है, ये ए स्क्वायर है, ये क्या कहानी है, ये बी स्क्वायर है, और मेरे प्यारे बच्चों ये क्या है, माइनस ए बी है, क्योंकि अगर इन दोनों को गुना करेंगे तो तीन दूनी छह की पावर एक बटे तीन आ गया। आपने कहा तो सर जो आपने पीछे पढ़ा ये वही कहानी है, कोई नई चीज नहीं है। अगर ये सेम ही कहानी है तो इसका सॉल्यूशन में क्या होगा मेरे बच्चे, इस पांच को थोड़ी देर अलग रख देते हैं। तो सर अगर यहां माइनस का निशान है ना, अगर यहां माइनस का निशान है तो ऊपर आएगा क्यूब रूट ऑफ ए है ना, और माइनस में बी, मतलब जैसे मैंने यहां बताया था वन आपको, तो यहां वन इसलिए बताया था कि यहां हमेशा वन दे रखा होता था बी का मान, अदरवाइज यहां क्यूब रूट बी लिखा रहता था। तो यहां पे मेरे प्यारे बच्चों हमारा आंसर जो आएगा ये पांच मैंने अलग कर दिया, तो यहां मेरे प्यारे बच्चों हमारा आएगा ए, ए यानी क्यूब रूट तीन, और अगर ये माइनस का तो ऊपर आएगा प्लस क्यूब रूट दो, और नीचे क्या आएगा मेरे प्यारे बच्चों, तो आप कहेंगे इनके क्यूब अगर माइनस है तो प्लस का फार्मूला बन रहा होता, तो क्यूब रूट तीन का वर्ग मतलब इसका क्यूब प्लस में क्यूब रूट दो का क्यूब। तो आप कहेंगे देखो सर इसमें कोई लफड़ा है नहीं, इसका जब क्यूब करेंगे तो ये दो आएगा, इसका क्यूब करेंगे तीन, तीन और दो पांच से पांच कट जाएगा। तो कुल मिला के पूरी सेटिंग में यही सवाल बना, कुछ नया बना ही नहीं। और ये आपको कंपेयर करा रखा है इससे, तो क्यूब रूट तीन का कोफिशिएंट क्या है यहाँ एक, तो ए का मान आ गया मेरे बच्चे एक। क्यूब रूट दो का कोफिशिएंट क्या है बी, तो क्यूब रूट दो का कोफिशिएंट यहाँ क्या है बी, तो ये आ गया एक। और क्यूब रूट सिक्स का कोफिशिएंट है यहाँ कहीं नहीं, तो मेरे बच्चे सी का मान आ गया जीरो। तो ए जमा बी जमा सी एक और एक दो मेरे प्यारे बच्चों मेरा राइट आंसर है। तो आपने देखा सवाल हूबहू सेम है, कोई दिक्कत नहीं दूर दूर तक, एक ही पैटर्न फॉलो हो रहा है और उसी पे चीजें घूमेगी। पर चलिए आपके पास पैसा बहुत है तो आप पेड बैच में पैसा खराब करिए अपना, हम कुछ समझदारों को फ्री में पढ़ाने की ईमानदार कोशिश करेंगे। आइए, कईयों के पास फालतू पैसा होता क्या करें। आइए मेरे बच्चे, अब यहां ध्यान से देखिए, इसको मेरे प्यारे बच्चों मैं मान रहा हूं ए क्यूब ठीक है, इसको मैं मान रहा हूं प्लस बी क्यूब, इसको मैं मान रहा हूं प्लस सी क्यूब। ये है मेरे बच्चे थ्री ए बी सी। अब आप कहोगे सर कैसे कह रहे हो आप? मेरे बच्चे मैंने ए को क्या माना है यहाँ तेरह पॉइंट सात तीन, बी को मेरे प्यारे बच्चों मैंने क्या माना है यहाँ माइनस आठ पॉइंट पाँच सात, और सी को मेरे प्यारे बच्चों मैंने क्या माना माइनस पाँच पॉइंट एक छः। जब इन्हें जोड़ेंगे A plus B plus C करेंगे तो सात और छः तेरह, तीन से तीन यूनिट डिजिट से समझ में आ रहा है कि जोड़ जीरो आएगा। और मेरे बच्चे अगर A plus B plus C का मान जीरो है तो A cube plus B cube plus C cube minus three A B C का मान भी क्या रहता है, इक्वल टू जीरो ही होता है। अब ये बात आपको समझ नहीं आई तो क्या करें। ये यूपी सब इंस्पेक्टर का क्वेश्चन है मेरे प्यारे बच्चों, उम्मीद है आपको समझ आया होगा। आप कहें हमने थ्री ए बी सी चेक ही नहीं किया, मत करो ना, जरूरत ही क्या है। आपको दिखाई दे रहा है फार्मूला सेट हो रहा है, बाकी चेक करना चाहें तो सोलह तीन अड़तालीस और पांच तीन पंद्रह, तो इसको तीन से गुना करके डायरेक्ट लिखा हुआ। आइए देखिए मेरे बच्चे cgl mains का सवाल है। एक तो तरीका हम p की वैल्यू डायरेक्ट माइनस चार रखते हैं, दूसरा तरीका ये ये बना a cube plus B cube, हाँ जी a cube plus B cube. तो इसका फार्मूला अगर खोलोगे तो वो आएगा सर क्या, ए प्लस बी इंटू में A square plus B square minus two A, मतलब ए बी। आपने कहा जी ठीक है, इससे इसको भाग दोगे तो ये सेम ही चीज है, तो ऊपर आ जाएगा P cube minus ten P square. अब आइए आगे, इसको इससे भाग देंगे बच्चा माइनस चार, माइनस चार को दो से करेंगे माइनस आठ और माइनस फोर पी। इसको इससे भाग देंगे ये वाला बच्चा, तो माइनस टू पी को मेरे प्यारे बच्चों इससे करेंगे तो ये आएगा माइनस आठ पी, माइनस टू पी को पी से करेंगे तो ये आएगा माइनस टू पी क्यूब, और मेरे प्यारे बच्चों माइनस टू पी को माइनस टू पी से करेंगे तो प्लस फोर पी। और मेरे दोस्त यहां माइनस है, यहां माइनस है, यहां प्लस है, जबकि यहां प्लस है, यहां प्लस है, यहां माइनस है, हाँ है ना। देखो यार टू पी को माइनस टू पी को माइनस टू पी से करेंगे तो फोर पी स्क्वायर। अब देखिए यहां से अगर मैं पूरे में से माइनस कॉमन ले दूं यहां से, तो यहां बचेगा क्या P square plus four minus two P, और ये वाली वैल्यू मेरे बच्चे नीचे वाले से कैंसिल हो गई, आपने कहा। तो इस पूरी के बाहर एक माइनस यहां पहले से बचा हुआ। अब एक बात यहां से छोटी सी समझने की है, वो ये कि यहां माइनस टू पी क्यूब है या पी क्यूब है, तो घटाएंगे तो बचेगा माइनस पी क्यूब, बिल्कुल ठीक है, ये कट दिया। अब ये माइनस टेन पी स्क्वायर है, ये प्लस फोर पी स्क्वायर है, तो मेरे प्यारे बच्चों ये बचा माइनस सिक्स पी स्क्वायर, बिल्कुल ठीक है जी। अब ये आठ और चार बारह पी, तो माइनस बारह पी और माइनस आठ, तो मेरे प्यारे बच्चों यहां था माइनस, बाहर माइनस से इन सबको गुना करेंगे ये बन जाएगा प्लस। आपने कहा जी बिल्कुल ठीक है। अगर मेरे प्यारे बच्चों ये प्लस बन जाएगा तो ये ऊपर वाला फार्मूला दिखाई दे रहा होगा A cube plus B cube plus three A square B plus three A B square. ये फार्मूला मेरे बच्चे पी प्लस टू का होल क्यूब, और नीचे क्या है मेरे बच्चे, p प्लस टू, यही था, तो इससे कट गया तो बचा p प्लस टू का होल स्क्वायर। अब p की वैल्यू माइनस चार, माइनस चार और दो करेंगे मेरे बच्चे कितना आएगा, दो, दो का स्क्वायर चार। तो मेरे प्यारे बच्चों मेरा राइट आंसर आएगा डी, ऑप्शन डी मेरा यहाँ करेक्ट आंसर। कई बार क्या होता है कि इस तरह से तुक्केबाजी करने पे पेपर वाला अगर सवाल ठीक से सेट कर दे तो थोड़े से ही डिफरेंस पे आंसर गलत हो जाता है। आइए मेरे बच्चे सबसे पहला काम क्या करते हैं, दोनों साइड वर्क कर देते हैं। क्यों कर देते हैं जी वर्क? इसलिए कर देते हैं, कारण क्या है कि इनमें से कोई भी परफेक्ट स्क्वायर नहीं है जो सोल्व हो जाए। तो वर्क करेंगे तो इधर वर्क करेंगे तो वर्गमूल हट जाएगा, और इधर वर्क करेंगे मेरे बच्चे इन सब का तो ये आ जाएगा A square plus B square plus C square, क्योंकि रूट है, और प्लस में आएगा two root A B, two root B C और टू रूट सी ए। आपने कहा जी मामला सेट है। अब यहां से रूट आपका हट ही चुका है, आपने कहा। तो मेरे प्यारे बच्चों ये बचा पंद्रह, आपने कहा ठीक। अब बस यहीं से थोड़ा दिमाग दौड़ाना था कि भैया ये रूट कभी भी सोल्व होगा नहीं, ये रूट पूर्णतः सोल्व होगा नहीं, ये रूट पूर्णतः सोल्व होगा नहीं। और जब हम कंपेयर करा रहे होंगे ना तो इसका मान इससे कंपेयर हो रहा होगा, इसका मान इससे कंपेयर हो रहा होगा और इसका मान इससे कंपेयर हो रहा होगा। तो ये जो a plus B plus C constant value बची ये हर हाल में पंद्रह को रिप्रेजेंट कर रही होगी। और यही आपसे पूछा कि a plus B plus C क्या है। तो मेरे प्यारे बच्चों मेरा आंसर है पंद्रह। क्लास में मैं इस टाइप को पूरा एक्सप्लेन करता हूं, तो जिन बच्चों ने क्लास में पढ़ा हुआ है वो तो डायरेक्ट ही जानते हैं कि जो बिना रूट के वाली वैल्यू होगी स्क्वायर करने पे वही हमारा आंसर होगी। लेकिन आप इस तरीके से सोच सकते हैं। अब करना हो तो देखो साठ को क्या लिखेंगे, चार पंद्रह साठ, तो भैया ये आ जाएगा दो रूट पंद्रह, इक्कीस चौक चौरासी तो दो रूट इक्कीस। अगला आ जाएगा, अब मेरे बच्चे चार से काटेंगे तो दो चार तीन बारह पैंतीस। अब मेरे बच्चे इन्हें कंपेयर करेंगे तो एबीसी अलग अलग भी निकाल सकते हैं, बाकी A plus B plus C पंद्रह आपका डायरेक्ट दिखाई दे रहा है। देखिए मेरे बच्चे सवाल है SSC CGL mains 2023 का। सवाल में पूछा है कि इस पोर्शन की वैल्यू बताइए। तो सबसे पहले इसे सोल्व करें, A square minus B square का फार्मूला लगाएंगे ए प्लस बी, तो आप कहेंगे ए प्लस बी अट्ठावन और पच्चीस हो गया मेरे बच्चे तिरासी, और ए माइनस बी करेंगे तो मेरे बच्चे आएगा तैंतीस। यहाँ ए प्लस बी करेंगे तो चार तीन सात, सात छः तेरह तिरासी, और ए माइनस बी करेंगे तो नौ सात सोलह नौ। तो मेरे बच्चे तिरासी से तिरासी काटा, तीन से काटा ग्यारह और तीन से काटा तीन। तो मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पे ए की जो वैल्यू आई वो ग्यारह बटे तीन आई, ठीक है जी। तो यहाँ पे जब मैं रखूंगा ए की वैल्यू तो ये हो जाएगा ग्यारह बटे तीन, तीन पलट के ऊपर यानी साठ बटे ग्यारह।
बहुत सुंदर। अब आते हैं मेरे दोस्त आगे, यहाँ A square minus B square, तो 26 और 15 हो गया इकतालीस, ए माइनस बी छब्बीस में पंद्रह गया ग्यारह, छप्पन में से पंद्रह गया इकतालीस और छप्पन में पंद्रह जोड़ा तो मेरे बच्चे आए इकहत्तर, यानी A minus B A plus B लगा दिया। इकतालीस इकतालीस गया तो यह आ गया ग्यारह बटे इकहत्तर, लेकिन मुझे वन बाई बी चाहिए, उल्टा चाहिए तो इकहत्तर बटे ग्यारह। अब आप जानते हैं माइनस करेंगे तो इकहत्तर में साठ गया ग्यारह, ग्यारह बटे ग्यारह मेरे बच्चे आंसर कट के आया मेरा वन। मेरे प्यारे बच्चों मेरा राइट आंसर आया वन। देखिए मेरे दोस्तों ये सवाल है SSC CGL prelims का 2022 का सवाल। जो जो ठीक लग रहे हैं मैं सारे उठा रहा हूँ। simplification में बहुत रमखा सवाल नहीं आते हैं, खासकर हम सीडीएस की बात करें बहुत आसान सवाल रहते हैं मेरे प्यारे बच्चों। हम बात करें सी सेट बहुत आसान सवाल रहते हैं, अदर एग्जाम बहुत आसान सवाल रहते हैं। तो थोड़े बहुत कुछ लेवल है तो वो हमारा cgl में ही लेवल आता है, यानी टीसीएस ही लेता है। देखो आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ दो अंकों पे है, यहाँ एक अंक पे, यानी डेसिमल हटा दूंगा तो ये आएगा तीन बटे बीस। क्या आएगा मेरे बच्चे? तीन बटे बीस, यानी ये तीन बटे बीस आ जाएगा सोल होके, ये भी तीन बटे बीस, ये भी तीन बटे बीस, ये भी तीन बटे बीस, तो तीन बटे बीस को चार बार जोड़ेंगे तो चार गुना तीन बटे बीस आएगा। आपने कहा जी बात तो सही है, बात तो सही है। अब मुझे देखना है कि क्या इसका उत्तर जीरो पॉइंट छह है, तो बिल्कुल है। कैसे? बारह बटे बीस करेंगे तो जीरो पॉइंट छह ही तो आया। अगर फिर भी पल्ले ना पड़े तो पांच से ऊपर गुना पांच से नीचे, तो फायदा ये होगा यहाँ हो जाएगा सौ और ये चार तीन बारह पंजे साठ, साठ बटे सौ यानी पॉइंट सिक्स। तो मेरे प्यारे बच्चों ये स्टेटमेंट तो मेरी एब्सोल्युटली करेक्ट है। अब आते हैं यहाँ, देखिए यार ये तो है ही जीरो वन, यहां से डेसिमल की शुरुआत है समझो। यहां इसका वर्क करेंगे तो वन का स्क्वायर तो मेरे प्यारे बच्चों वन ही रहना है, तो ये जीरो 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 वन आएगा। लास्ट वाले में तीन है तो zero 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 one. अब जोड़ेंगे तो एक जीरो एक जीरो एक जीरो, तो एक जीरो एक जीरो एक जीरो, ये मेरा आंसर है, ये भी बिल्कुल सही है। तो मेरे प्यारे बच्चों ऑप्शन डी मेरा यहाँ पे एब्सोल्यूट करेक्ट है। देखो मेरे प्यारे बच्चों ये सवाल है cgl mains का। जिस जिस जगह मैंने ईयर मेंशन नहीं किया मेंस में, इसका मतलब ये, आप ये बात तो जानते हैं कि अभी पिछले दो ही सालों से ऐसा हुआ कि नए पैटर्न पे मेंस हो रहा है जहां तीस सवाल पूछे जा रहे हैं। इससे पहले जितने भी सवाल पूछे जाते थे मेरे प्यारे बच्चों मेंस में, वहां सौ सवाल पूछे जाते थे। जहां मैं एक्साइज इंस्पेक्टर, जीएसटी इंस्पेक्टर या कस्टम इंस्पेक्टर जिसे आप कहते हैं, मेरा भी सिलेक्शन एक्साइज इंस्पेक्टर में सिलेक्शन हुआ तो वो हुआ मेरे बच्चे तब जब मैथ के सौ सवाल पूछे जाते हैं। अब तो पूछे ही तीन सवाल जा, तीस सवाल जा रहे हैं, तो वहां मैं ईयर मेंशन नहीं कर रहा हूं, ये लगभग 2019 के आसपास का मेंस का सवाल है। देखिए ये तो तय है कि ये 24 का वर्ग है, बिल्कुल ठीक है। अब मुझे इसका वर्गमूल निकालना है। अब इसका वर्गमूल निकालना है तो एक बात मुझे देखनी कि भाई इसका वर्गमूल ये है, इसका वर्गमूल ये वाला है। आपने कहा ठीक है सर, इसका वर्गमूल मेरे प्यारे बच्चों ये वाला है। तो जो भी मेरा अगर यूनिट डिजिट से चेक करूं तो मुझे देखना होगा कि तीन का वर्ग नौ आया, तीन का वर्ग नौ आया, यहाँ सात का वर्ग उनचास नौ आया, यहाँ जीरो का वर्ग करेंगे तो जीरो आया। तो मेरे प्यारे बच्चों ये बताओ इसका वर्ग करके क्या इसका वर्गमूल निकालोगे तो यूनिट डिजिट क्या हो सकता है? तो तीन हो सकता है, सात हो सकता है, इसके अलावा तो कुछ नहीं हो सकता ना। ना सर, इसके अलावा कुछ नहीं हो सकता। तो किसी भी हालत में इकाई का अंक जीरो तो बनेगा नहीं, आपने कहा। तो यहां से मेरे प्यारे बच्चों आपका ऑप्शन डी तो कैंसिल हो गया। अब मेरे प्यारे बच्चों समझना यह है कि अगर इसके वर्गमूल का इकाई का अंक तीन है तो जब मैं इसमें से ये घटाऊंगा तो तेरह बनेगा, हासिल लेंगे तेरह में चार गया नौ, यानी इकाई का अंक होगा नौ। तो ये तो मेरा आंसर आ सकता है। लेकिन अगर इसका इकाई का अंक सात ले लूंगा तो सात में चार गया तीन, और किसी भी परफेक्ट स्क्वायर नंबर का यूनिट डिजिट तीन नहीं हो सकता। तो इसका मतलब ये तय हुआ कि इसका जब वर्गमूल निकालेंगे तो उसका इकाई का अंक हर हाल में तीन आएगा। अब भैया दो अंक हटा देते हैं, अब इसको चेक करते हैं, one two three eight seven, one two three eight seven. अब मुझे यहाँ एक चीज नोटिस करनी है, क्या आपको ये चीज मैंने सिखाई थी कि भाई ग्यारह का वर्ग एक सौ इक्कीस, यानी दो बार लिखा है तो एक दो एक, एक सौ ग्यारह है तो एक दो तीन दो एक, एक हजार एक सौ ग्यारह चार बार लिखा है तो चार तक गिनती जाएगी फिर उल्टी आएगी। यहां अगर ध्यान दोगे तो एक दो तीन तक तो गिनती गई है, और तीन के बाद अगर उल्टा ले लेते दो एक तो मेरे प्यारे बच्चे ये बन जाता है एक सौ ग्यारह का वर्ग। अब ये इससे बड़ा है तो इसका मतलब ये हर हाल में एक सौ ग्यारह के वर्ग और एक सौ बारह के वर्ग के बीच में, यानी इसका जो आंसर होगा वो एक हजार एक सौ तेरह होगा। इसमें से चौबीस घटाएंगे, तेरह में चार गया मेरे बच्चे नौ आया, और यहाँ कितना बचा आपका दस, दस में दो गया आठ आया, और यहाँ बचा मेरे बच्चे कितना, सॉरी एक हजार नवासी। अब एक हजार नवासी बचा मेरे प्यारे बच्चों, और एक हजार नवासी का वर्गमूल अगर हमें निकालना हो तो निकल जाएगा सर, वो वर्गमूल होता है हमारा कितना, तैंतीस का। तो मेरे प्यारे बच्चों मेरा राइट आंसर आएगा थर्टी थ्री, यानी थर्टी थ्री मेरे प्यारे बच्चों मेरा करेक्ट आंसर होगा। देखिए मेरे प्यारे बच्चों ये सवाल है हमारा SSC CGL mains 2020 का। ध्यान से मेरी बात सुनिए मेरे प्यारे बच्चों। सवाल में हमसे कह रहा है कि भैया ये है x, x में जितनी भी चीजें पहले से स्क्वायर रूट में, उसके ऊपर फिर से उसका स्क्वायर रूट निकालना, यानी एक्चुअल में फोर्थ रूट निकाल रहे हैं आप इसका। लेकिन मैं पहले सिंप्लीफाई करके लिख के दिखाता हूं। देखो इस पूरे को स्क्वायर रूट को एक साथ ले देता हूं। आपने कहा सर पूरा स्क्वायर रूट एक साथ ले लो, तो यहां है अठारह सौ पिचहत्तर और बटे में मेरे बच्चे अड़तीस सौ अट्ठासी।
डिवाइड को इंटू करते हैं तो सात सौ अड़सठ और बटे में बारह सौ, ऊपर है एक सौ पिचहत्तर और नीचे है सत्रह सौ बानवे। ये वैल्यू तो आएगी मेरे प्यारे बच्चों x की, क्योंकि ये तो x है। फिर मुझे x का भी स्क्वायर रूट निकालना है, यानी मेरा आंसर आएगा रूट एक्स। अगर आप थोड़ा सा दिमाग दौड़ा के चलें, हल्का सा दिमाग दौड़ा के चलें, तो आपको ये पता होगा कि हर हाल में बटे में ना यहां बारह है तो इस पूरे एक्सप्रेशन में बारह की पावर चार होगा। अगर बटे में नौ है तो पूरे एक्सप्रेशन में नौ की पावर चार बनेगा। यानी जो बच्चा इस बात को छांटने में चला गया या जो इस जो बच्चा इस बात को ढूंढ गया कि भाई बटे में या तो बारह की पावर चार होगा इसके अंदर, क्योंकि पहले भाई पावर चार होगी तभी स्क्वायर रूट निकला, फिर उसका स्क्वायर रूट निकलेगा, तो नीचे या तो बारह की पावर चार ढूंढ लो या फिर नौ की पावर चार ढूंढ लो। अगर आप इतने में कामयाब हुए तो आप फिफ्टी परसेंट सवाल का आंसर दे जाएंगे। मैं कह रहा हूं हंड्रेड परसेंट दे जाएंगे जब आप ये ढूंढने जाएंगे। मैं क्या करता हूं, मैं इस बात को मान लेता हूं कि बारह और नौ मुझे नीचे चाहिए, तो भैया मैं बारह सौ में बारह अलग रख देता हूं, बचा हुआ सौ को पच्चीस से भाग दूंगा तो पच्चीस चौको सौ आ गया और पच्चीस आते एक सौ पिचहत्तर आ गया। कोई दिक्कत यहां तक नहीं। मुझे सिर्फ नीचे ढूंढना है नौ और बारह, और कुछ मैं तलाश नहीं करूंगा। सात से काटूंगा तो भैया सात दूनी चौदह, बिल्कुल ठीक है जी। कितना बचा जी, सात दूनी चौदह, कितना बच गया भाई, आ, आ, हाँ, तीन, सात पांच पैंतीस और सात छिंग वेल दो सौ छप्पन आ गया, सात में उड़ा दिया। अब एक बात तो तय है मेरे प्यारे बच्चों, ये सात से भाग जा नहीं रहा, सात एकम सात, सात से अड़सठ भाग नहीं जा रहा, ये सात से भाग जा रहा है। आप कहेंगे देखो सात दूनी चौदह, बचा कितना चार, सात पांच पैंतीस, सात छिंग बयालीस, बयालीस के बाद चार, ये भी सात से भाग नहीं जा रहा। अगर ऊपर सात का कोई मल्टीपल है ही नहीं तो किसी भी हालत में मेरे प्यारे बच्चों सात तो मेरा आंसर आएगा ही नहीं ऊपर। पहली बात तय हो गई। दूसरी बात ये कि मेरे प्यारे बच्चों ऊपर पांच भी नहीं आ सकता, ये भी मैं श्योर शॉट कह सकता हूं। आप कहें कैसे पांच, नहीं पांच तो आ सकता भाई, पांच आ सकता है क्योंकि ये चित्र का है, मुझे लग रहा था ये नहीं, लेकिन ये तो है। अब यानी पांच चार और में आ सकता है, अब नौ और बारह की तलाश करनी है। अब अब बेटा एक बात बताओ, ये होता है मेरे बच्चे सोलह का वर्ग, तो सोलह सोलह दो सौ छप्पन और सोलह से कट रहा है, सोलह चौको चौसठ, बचा कितना मेरे बच्चे, सोलह चौको चौसठ, तो बचा कितना चौसठ के बाद, अरे चौसठ के बाद बचा बारह, सोलह आठ एक सौ अट्ठाईस, अड़तालीस आया, बिल्कुल ठीक है। अब अब मेरे बच्चे इसे काटोगे तो ध्यान देना, जैसे आठ से कट रहा है तीन अंक, तो आठ से काटेंगे, आठ छिंग अड़तालीस, आठ से काटते हैं, आठ चौक बत्तीस, बचा कितना मेरे बच्चे छह, आठ आठ चौसठ, आठ छिंग अड़तालीस, बहुत बढ़िया, छह से फिर कटेगा, छह आठ अड़तालीस, छह कम छह, इक्यासी आया। अब मेरे प्यारे बच्चों एक बात बताओ, ऊपर से हमने 12 के सारे मल्टीपल काट दिए, यानी इवन नंबर ऊपर कोई भी नहीं बचा। ये नंबर इवन किसी भी हालत में होगा नहीं, तो ये 9 से तो कट जाएगा लेकिन 12 से कभी भी नहीं कटेगा, यानी 4 से कभी भी नहीं कटेगा। तो यहां से ये तय हो गया कि इसके फोर्थ रूट के में हर हाल में बटे में इवन नंबर आना है। तो ये इवन नंबर है नहीं, ये इवन है नहीं, यहां 7 की वजह से कट गया था। तो मेरे प्यारे बच्चों ऑप्शन ए मेरा राइट आंसर है। मुझे आगे कलाकारी करने की जरूरत ही नहीं है। मुझे ये दिखाई देगा कि भाई बटे में या तो 9 आएगा या 12 आएगा, है ना, एक आएगा। अगर 12 ढूंढ रहा हूं तो नीचे इवन चाहिए और 9 ढूंढ रहा हूं तो और चाहिए। अब ये कट चुके हैं इवन जो जो थे यहाँ पे इवन, अब नीचे बच रहा है 4 16 12, ये किसी भी हालत में इस इवन नंबर से कटेंगे नहीं, यानी इवन इवन इसको काटेगा नहीं। तो मेरे बच्चे हर हाल में नीचे क्या बचेगा, 12। तो मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पे ऑप्शन ए मेरा करेक्ट आंसर। देखिए मेरे राजा, ये सवाल है SSC CGL mains 2022 का। अब हमें यह क्या तलाश करनी है, हमें दो चीजें देखनी है। इसका जब हर का परिमेयकरण करेंगे तो हर का परिमेयकरण करते वक्त पेयर ढूंढा करो, 5 दूनी 10 सेट हो रहा है, तो इसको क्या करेंगे, मन ही मन में root five plus root two और माइनस कर देंगे रूट सेवन, इससे ऊपर ना प्लस रूट सेवन क्योंकि माइनस था। ऐसे ही नीचे लेंगे रूट पांच जमा रूट दो और प्लस रूट सेवन, इससे ऊपर नीचे गुना कर दिया। इसको सेटल कर रहे हैं सर। तो मेरे प्यारे बच्चों ध्यान से देखोगे तो नीचे a plus b a minus b क्या होगा, a square minus b square. तो रूट पांच जमा रूट दो का वर्क करेंगे तो a square plus b square, पांच और दो सात, प्लस में क्या बचेगा दो रूट दस, और रूट सात का वर्क करेंगे तो सात, सात से सात कट जाएगा, नीचे बचा दो रूट दस, दो रूट दस से दो रूट दस कट गया। यानी मेरे प्यारे बच्चों ये पूरी कहानी सोल्व होके जो ऊपर आंसर देगी वो देगी root five plus root two plus root seven. मैं फिर से अपनी बात दोहराता हूं, simplification में बहुत सारे सवालों को जब तक आप विजुअलाइज नहीं करेंगे कि ऐसे ऐसे ही हो रहा है, आप लिख के करेंगे तो सिलेक्शन नहीं ले पाएंगे। आपको हल्का हल्का विजुअलाइजेशन करना होगा, जहां ज्यादा लेंथी कैलकुलेशन हो जाएगी वहां आप कार्रवाई कर सकते हैं। अब जैसे ये है, इसका मैं हर का परिमेयकरण करूंगा मेरे बच्चे तो माइनस से गुना करूंगा तो ऊपर तो स्क्वायर रूट हट के रूट फाइव माइनस टू बच जाएगा, और नीचे ध्यान से देखोगे तो a plus b a minus b a square minus b square, पांच में चार गया एक, तो यहां बचाइए तो माइनस अंदर ले जाएंगे तो माइनस रूट पांच और प्लस दो। आप जब तक इन चीजों को मन ही मन नहीं तोड़ेंगे मींस करेक्ट नहीं होगा। अब आइए आगे, यहां देखिए इसका हर का परिमेयकरण करेंगे तो ऊपर तो आ जाएगा root seven plus two, root seven plus two, और नीचे क्या आएगा a minus b a plus b, तो सात का रूट सात का सात, चार सात में चार गया तीन, तीन से तीन कट जाएगा, माइनस अंदर ले जाएंगे तो माइनस रूट सेवन और माइनस टू। <coughs> <coughs> माफ करना भाई। अब अब मेरे बच्चे दो से दो कटा, माइनस सात से माइनस प्लस सात कटा, माइनस रूट पाँच से मेरे प्यारे बच्चों प्लस रूट पाँच कटा, तो आंसर कट कटा के रूट दो। मेरे प्यारे बच्चों ऑप्शन सी मेरा राइट आंसर। भाई हर परिस्थिति में आपके लिए रोज वीडियो शूट कर रहे हैं, तबीयत कितनी भी खराब हो, लेकिन जब आपको वादा किया कि मेंस का बैच पूरा फ्री पढ़ाएंगे तो जी जान लगा के फ्री पढ़ा रहे हैं। लेकिन अब ये आप लोगों की शर्म है कि आपको अभी भी पैसा फूकना है या मन करके सिर्फ पढ़ लेना है। यहाँ पे यहाँ पढ़ लोगे तो सिलेक्शन हो जाएगा, बाकी माँ बाप के पास बहुत पैसा है तो जरूर आग लगाइए, और इतना ही पैसा है तो किसी गरीब बच्चे को कोचिंग दिला दो ना। मेरा बैच तो मात्र ही नौ सौ निन्यानवे रुपए का, उसको गरीब बच्चे को दिला दो, नहीं तो चुपचाप से पढ़ते रहो, जिस दिन तुम्हारा सिलेक्शन हो जाए उस दिन एक बच्चे की मदद कर देना। आइए हम भी हम ये समझेंगे हमारी गुरु दक्षिणा मिल गई। देखिए मेरे बच्चे, आप जानते हैं ये स्क्वायर रूट निकालेंगे तो दो रूट तीन बना चार और तीन सात, यानी ये बनेगा दो जमा रूट तीन। आपने कहा मामला सेट है। यहाँ दो पाँच दस, पाँच रूट तीन आया, पाँच का पच्चीस, रूट तीन का तीन, तो ये आएगा पाँच जमा रूट तीन, लेकिन बाहर है तो माइनस पाँच माइनस रूट तीन। कोई दिक्कत यहाँ तक नहीं। इसको थोड़ा और सोर्ट करके लिख देता हूँ, यहाँ माइनस पाँच माइनस रूट तीन। अब मेरे बच्चे एक बात तो, इससे तो ये कहानी खत्म, पाँच में दो हो गया तीन माइनस तीन, यहां तक की कहानी सेट हो गई। अब आगे सोल्व करनी पड़ेगी। देखो यार दो तीन छह, तीन गुना रूट ग्यारह, तीन का वर्ग नौ, ग्यारह का ग्यारह, ये आएगा मेरे बच्चे तीन जमा रूट ग्यारह। यहां देखो ये भी सेम ही कहानी है, माइनस है, तो यहां अब यहां बहुत सारा बच्चा गड़बड़ करेगा जबरदस्त लेवल पे, उसको ये समझ ही नहीं आएगा कि भैया तीन बड़ा है या रूट ग्यारह, तो आपको पता होना चाहिए इसका वर्क करेंगे ग्यारह, इसका वर्क करेंगे नौ, तो ये रूट ग्यारह बड़ा है, तो इसका स्क्वायर रूट निकालते वक्त लिखना पड़ेगा रूट ग्यारह माइनस तीन, और यहाँ बीच में प्लस का साइन है तो माइनस तीन से प्लस तीन गया, रूट ग्यारह रूट ग्यारह जोड़ेंगे दो रूट ग्यारह, रूट ग्यारह से रूट ग्यारह घटा तो घट के उत्तर आएगा प्लस वन बाई टू। बहुत चालाक है पेपर मीन्स वाला। तो दो तिया छह में से एक गया मेरे बच्चे माइनस पांच बटे छह, माफ करना माइनस पांच बटे दो, यानी माइनस का ढाई, वो है मेरे प्यारे बच्चों ऑप्शन बी मेरा राइट आंसर। cgl mains 2020 हल्का नहीं आएगा, मुश्किल भी नहीं आएगा। जो पढ़ा रहा हूं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ले रहा हूं। simplification ऐसा चैप्टर है जहां बहुत सारे मेरे पास ऑप्शन नहीं है सर्चिंग के, फिर भी जहां जहां मिल जा रहे हैं मैं सारे सवाल पिक कर रहा हूं, है ना। लेकिन अरिथमेटिक में आओगे तो बिल्कुल हिला के फेंक दूंगा लैंग्वेज में, इतने जबरदस्त सवाल मिलेंगे आपको। और इसके बाद मैं अरिथमेटिक ही पढ़ाऊंगा। आइए देखिए मेरे बच्चे सवाल में सवाल में क्या रहा है कि भाई के का मान ज्ञात करिए। ये सवाल है मेरे प्यारे बच्चों SSC cgl mains 2020 का। सवाल में क्या रहा है के का मान ज्ञात करिए। आओ यार, अगर के का मान सच मायने में जानोगे ना तो के का मान आ जाएगा ऊपर माइनस बारह और नीचे आएगी ये वाली वैल्यू। मैंने आपको अनेकों बार कहा है ये चीज कि आप जब तक दिमाग से काम नहीं करोगे बात नहीं बनेगी, सोल्व करने पे चले जाओगे नहीं होगा, दिमाग से काम लो। रूट टू प्लस रूट पांच माइनस रूट तीन। मेरे बच्चे पीछे भी एक सवाल जहां लिया मैंने तो वहां मैंने ये चीज विशेष रूप से समझाई कि भाई जो आप रैशनलाइजेशन कर रहे हो ना तो आपको ये देखना कौन से दो साथ लेने, तो पांच दूनी दस, दस साथ उड़ाना था इसलिए लिया मैंने, और इन दोनों का जोड़ सात के बराबर आ जा रहा है तो वो सात से सात कट जा रहा था। तो ऐसे ही मेरे बच्चे यहां पे भी जब आप कार्रवाई करो तो आपको ये पता है दो और तीन एक साथ रखने हैं तभी तो इनका जोड़ पांच से कटेगा। तो इसे ऐसे लिखो कि टू माइनस रूट थ्री और प्लस रूट पांच, समझ रहे हैं? इस ब्रैकेट में इस कहानी को ऐसे सेट करो कि ये ए है और ये बी। अब इसका हर का परिमेयकरण करो तो मेरे बच्चे हर का परिमेयकरण करेंगे तो यहां माइनस लगा के ऊपर गुना करेंगे तो ऊपर आ जाएगा root two minus root three और माइनस रूट पांच। आपने कहा जी ठीक है, यहां तो ब्रैकेट की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। अब रुक, नाराज क्यों रहा भाई, हमें ब्रैकेट लगानी है तो पूरे में लगानी है मेरे बच्चे यहां, और सेम ही चीज से मेरे राजा नीचे गुना करोगे। जब सेम ही चीज से नीचे गुना करोगे तो अल्टीमेटली फार्मूला तो वही बनना है, a minus A plus B, A minus B, तो A square minus B square. इसका वर्क करेंगे तो A square plus B square, दो तीन पांच माइनस दो रूट छह। आपने कहा लाला बिल्कुल ठीक है, लाला नहीं सर जी बिल्कुल ठीक है, और रूट पांच का और पांच है ना, लेकिन यह माइनस आएगा क्योंकि A square minus B square होगा तो पांच से पांच मेरे बच्चे कट जाएगा, तो यहां बचा माइनस का दो रूट छह, नीचे पूरा सोल्व होकर माइनस टू रूट सिक्स बचा। जैसे ही मैंने देखा कि माइनस से माइनस गया, दो से काटा छह आया, और रूट छह को छह से काटेंगे रूट सिक्स आया। रूट सिक्स को जब टू से गुना करूंगा मेरे बच्चों, छह दूनी बारह, बारह को लिखेंगे चार तीन बारह यानी दो रूट तीन। मेरे बच्चे रूट सिक्स को तीन से करूंगा तो छह तीन अठारह, नौ दूनी अठारह यानी माइनस तीन रूट दो। और मेरे राजा छह पांजे करूंगा तीस, तो ये आएगा माइनस रूट तीस। यानी मैं कुछ भी कर लूं चाह के भी इस रूट तीस के टुकड़े नहीं कर सकता। यानी मेरे प्यारे बच्चों जो ही मेरा आंसर होगा वो इसी फॉर्म का होगा, इसी शेप का होगा। लेकिन जब मैं ऑप्शन पे गया तो वो इतना शैतान निकला मींस वाला पेपर वाला कि उसने एक भी ऑप्शन में तीस नहीं बना के दिया, तीन और दो तो हर जगह, तीस नहीं बना के दिया। अब मैंने एक चीज सोची कि भाई मुझे मेरे उत्तर में पांच थोड़ी चाहिए, मेरे कहीं पे भी पांच है इसमें नहीं, मेरे तो तीस चाहिए। तो जो केवल पांच लेके बैठा उससे मुझे जरूरत ही नहीं है। यहां रूट पांच को रूट पांच से करूंगा पांच आ जाएगा, उसकी भी जरूरत नहीं है। यहां रूट पांच को रूट पांच से गुना करूंगा पांच आ जाएगा, इसकी भी जरूरत नहीं है। इसकी जरूरत है क्योंकि दस को तीन से क्या तीस आ जाएगा, और दस को पांच से करोगे पचास, पचास को लिखेंगे कितना, पचास को कितना लिखेंगे पच्चीस गुना दो यानी पांच रूट दो, तो पांच हटके रूट दो में आंसर आ जाएगा। तो केवल इकलौता यही ऑप्शन है जो मेरे प्यारे बच्चों मेरे को तीस बना के दे रहा, बाकी कोई ऑप्शन ही नहीं बना के दे रहा था। तो मेरे प्यारे बच्चों मेरा राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। देखो मैं ये नहीं कह रहा हूं कि हूबहू सवाल मिलेंगे, ये तो मैंने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन उठाए हैं, अपनी तरफ से भी कुछ सवाल करा रहा हूं, लेकिन आपके सोचने का एक नजरिया सही लेके आ रहा हूं कि इस तरीके से आप सवाल को सोचेंगे तो जल्दी से कर पाएंगे। फिर भी भाई जिसके पास आराम के पैसे वो मींस के बैच में पैसा फूको, दस जगह कई लोगों ने मींस का बैच निकाल रखा है और आप लोग बिकने के लिए तैयार हैं। आओ भैया, आओ देखो मेरे बच्चे, टुकड़े करोगे तो सात तीन इक्कीस, सात और तीन सेट बैठ रहा है तो रूट सात माइनस रूट तीन, हमेशा ध्यान रखना बड़ा आगे छोटा पीछे, प्लस का निशान। इसे लिखोगे तो भैया पांच तीन पंद्रह तो रूट पांच जमा रूट तीन। अब देखो जी रूट तीन से रूट तीन गया, सेटिंग खत्म। अब मेरे बच्चे डायरेक्ट कंपैरिजन पे आ जाओ। तो जब आप इसे कंपेयर करोगे तो रूट ए, तो ए की वैल्यू ले लो सात, तो बी की वैल्यू ले लो मेरे बच्चे पांच, तो कह रहा है रूट ए बी बताओ, तो मेरे बच्चे रूट ए बी का लो सात पांच पैंतीस आया, रूट पैंतीस। अब रूट छत्तीस का मान कितना होता है छह, तो ये जस्ट स्लाइड सा कम होगा छह से, छह से जस्ट छोटा कम होगा। ये नहीं है छह से कम, ये छह से कम नहीं है, ये छह से कम नहीं है, यही एक स्लाइड सा छोटा है मेरे बच्चे ऑप्शन बी। तो मेरे राजा मेरे प्यारे बच्चों ऑप्शन बी आपका यहाँ करेक्ट आंसर। देखिए मेरे बच्चे ये सवाल है SSC cgl mains 2021 का। आइए मेरे राजा 2021 मेंस पे बात करते हैं। क्या किया जाए मेरे भाई, हमें दो चीजें पकड़नी, कंपैरिजन पकड़ना है। अगर आप ध्यान दो भाई तो सवाल में कह रहा है a minus one equal to root two. देखो यार ऐसे लिखा हुआ है a minus one into root two plus तीन, और कहता है जी कंपेयर हो रहा है b root two plus a. तो मेरे बच्चे ये तय हुआ कंपेयर जब हम करेंगे कि भाई ए का मान तीन आया क्योंकि कांस्टेंट वैल्यू, और यहाँ रूट टू का कोफिशिएंट बी है तो यहाँ रूट टू का कोफिशिएंट ए माइनस वन है, तो बी का ही वैल्यू है ए माइनस वन। अब ए का मान है तीन, तो तीन में से एक गया मेरे बच्चे, तो बी का जो मान आएगा वो आएगा दो। अब बी का मान आ गया, ए का मान आ गया, तो ए का है तीन, बी का है दो, तीन और दो पाँच। ऑप्शन डी मेरे प्यारे बच्चों मेरा राइट आंसर। यानी ऐसे आसान आसान सवाल धड़ल्ले से पूछे जा रहे हैं मेंस में, और आपने प्री में भी देखा कि हल्का सा दिमाग लगाओगे तो सवाल आपके हिसाब से कन्वर्ट हो जाता है।
मेरे प्यारे बच्चों ये सवाल है अपना आरआरबी एनटीपीसी, हर जगह से सवाल पिक कर रखे हैं। देखो यार चुपचाप से इसमें हर का परिमेयकरण करना है, तो ऊपर आ जाएगा मेरे बच्चे चार जमा रूट आठ। आपने कहा जी मामला सेट है, और रूट आठ को भी कहो तो सीधे सीधे लिख दूं, चार दूनी आठ तो दो रूट दो, और नीचे जानते हो क्या आएगा, A minus B A plus B, तो चार कर सोलह में से आठ गया आठ, नीचे आया आठ। अब आते हैं कहानी इस पे। मेरे प्यारे बच्चों यहां जो चीज लिखी है वही उल्टी करके यहां लिखी हुई है, माइनस का साइन। इसके ऊपर आपने एक रिजल्ट पढ़ा होगा कि अगर मेरे बच्चे यहां ध्यान से देखोगे तो तीन जमा दो रूट दो है। अगर इसी कहानी को ध्यान से देखें मेरे प्यारे बच्चों तो यहाँ प्लस है, यहाँ माइनस है, यहाँ माइनस है, यहाँ प्लस। अगर इनको प्लस कर रहे हैं तो आंसर आता है टू इंटू में A plus B upon A minus B. दूसरी बात, अगर मेरे बच्चे यहाँ माइनस है तो आंसर आता है ऊपर तो फोर रूट ए बी और नीचे आता है ए माइनस बी। लेकिन उसके लिए कहानी यह है मेरे प्यारे बच्चों कि पहले रूट में हो ये वैल्यू, पहले प्लस हो फिर माइनस की शुरुआत हो। तो हमारे सवाल में यही हो रखा है, पहले प्लस है फिर माइनस हो रखा है। तो सबसे पहला क्या काम करो, तीन को लिखो रूट नौ, आपने कहा जी लिख दिया, और दो रूट दो को लिखेंगे, दो का वर्ग चार, चार दो नहीं आठ, ये आएगा रूट आठ। तो ये हो गया मेरे बच्चे root A plus root B, root A minus root B, और ये इसका उल्टा और माइनस का साइन है। अगर माइनस का साइन है मेरे बच्चे तो ये direct four root A B upon A minus B आएगा। तो ये आएगा मेरे बच्चे डायरेक्ट ही फोर रूट ए बी, तो नौ गुना आठ अपॉन में ए माइनस बी, तो नौ में से आठ गया एक आएगा। अब आप कहेंगे देखिए सर ध्यान से, नौ का वर्गमूल कितना हुआ जी तीन है, और आठ तीन आ गया बाहर और आठ का दो आ गया, तीन दूनी छह चौक चौबीस, तो ये आया मेरे बच्चे चौबीस, और यहाँ कितना आया मेरे राजा, तो आप कहेंगे सर ये आया चौबीस और ये आया दो, तो ये वाली वैल्यू जो लिखी जाएगी मेरे प्यारे बच्चों चौबीस रूट दो। अब मेरे बच्चे ये बताओ यहां से दो कॉमन ले दे तो दो दूनी चार आया, दो चौक आठ आया, तो यहाँ आया चार, तो ये आया दो जमा रूट दो बटे चार। मुझे समझाना होता है इसलिए सिस्टमेटिक लिख रहा हूं, आप समझदार हैं। तो जब सोल्व करेंगे मेरे बाबू तो चार को चौबीस रूट दो से गुना करोगे तो चौबीस चौको हो जाएगा छियानवे, तो छियानवे रूट दो और एक रूट दो मेरे प्यारे बच्चों कितना हो जाएगा सत्तानवे रूट दो, तो ये आ जाएगा सत्तानवे रूट दो, और यहां कितना है जी दो, तो दोनों के बटे चार लेके जाऊंगा मेरे प्यारे बच्चों, तो ये तो आ जाएगा एक बटे चार और ये आ जाएगा सत्तानवे रूट दो बटे चार। अब मुझे कंपैरिजन दिखाया है ए जमा रूट बी, तो ए की वैल्यू आ गई मेरे प्यारे बच्चों एक बटे चार। हाँ जी, ए की वैल्यू एक बटे चार तो यहाँ पूछा है, तो तीन गुना एक बटे सॉरी क्या थी ये दो बटे, माफ करना भाई गलत बता दिया मैंने, दो बटे चार क्या था तो ये आया था एक बटे दो, तो ए का मान आ गया मेरे प्यारे बच्चों कंपेयर करने पे एक बटे दो, तो ये आया तीन गुना एक बटे दो।
जमा रूट दो का कोफिशिएंट क्या है बी, और यहां रूट दो का कोफिशिएंट क्या है सत्तानवे बटे चार, तो यहां लिखेंगे चार गुना में सत्तानवे बटे चार, तो चार से चार गया, तो मेरे दोस्तों ये सत्तानवे आया और ये आया डेढ़, तो सत्तानवे और एक अट्ठानवे, अट्ठानवे सही एक बटे दो मेरे प्यारे बच्चों मेरा सही उत्तर, ऑप्शन ए मेरा राइट आंसर है। तो आपको इन फार्मूलों पे पकड़ बना लेनी चाहिए, बड़े जरूरी फार्मूले, इनसे डायरेक्ट आसानी से सवाल निकलता है, अदरवाइज तो फिर कैलकुलेशन भी कर सकते हैं। देखिए मेरे बच्चे सबसे पहले इसको सेटल करते हैं, तो ये होगा सत्ताईस होगा तीन की पावर दो और पूरे की पावर एक बटे छः, तो तीन दूनी छः, तो ये आएगा मेरे बच्चे सोल होके x बराबर रूट तीन। बहुत बढ़िया, इसे सोल्व करते हैं तो छः चौक चौबीस, चौबीस और तीन सत्ताईस बटे चार। इसका जब वर्गमूल निकालेंगे तो इसे लिख लेते हैं नौ गुना तीन बटे चार। वर्गमूल निकालेंगे तो नौ का वर्गमूल आया मेरे प्यारे बच्चों तीन, रूट तीन, और चार का वर्गमूल आया दो। सोल्व करेंगे तो ये आएगा दो रूट तीन, दो रूट तीन में से तीन रूट तीन गया तो मेरे बच्चे x का वैल्यू आया माइनस रूट तीन बटे दो। ये उत्तर आ गया मेरे प्यारे बच्चों x का। अब कैलकुलेट करते हैं राजा बाबू y को, देखिए ध्यान से, x निकल के आ गया। अच्छा हमसे पूछा क्या था, हमसे पूछा था x square upon y square, यानी यहां से सॉल्यूशन नहीं पकड़ा जाएगा। अब <clears throat> देखो यार नौ पांच पैंतालीस तो तीन रूट पांच आया। अब यहां देखिए पांच से भाग दें तो बारह पांच साठ, एक सौ इक्कीस यानी ग्यारह रूट पांच आया। अब यहां पांच चौक बीस, पांच नहीं पैंतालीस उनचास यानी सात रूट पांच आया। तो जोड़ेंगे मेरे भाई तो ग्यारह सात तीन दस और ग्यारह इक्कीस रूट पांच आया। नीचे की सेटिंग बैठाएं तो सोलह पांच अस्सी चार रूट पांच और एक सौ पच्चीस को पच्चीस पांच एक सौ पच्चीस पांच रूट पांच, तो ये आया नौ रूट पांच। रूट पांच से रूट पांच गया, तीन तीन नौ तीन सात इक्कीस, तो ये आया मेरे बच्चे सात बटे तीन। अब कह रहा है एक्स स्क्वायर बताओ, तो एक्स स्क्वायर करोगे तो आएगा तीन बटे चार और वाई स्क्वायर करेंगे तो सात बटे तीन यानी उनचास बटे आएगा मेरे बच्चे नौ। एलसीएम आ जाएगा आपका छत्तीस। हाँ जी, लेकिन दो ऑप्शन है छत्तीस में कैलकुलेट करते हैं, चार नीम छत्तीस उनतीस सत्ताईस और उनचास चौक हुआ एक सौ छियानवे है ना। अब मेरे भाई सात छः तेरह, तो देखो इकाई का अंक सात छः तेरह तीन एक यहीं आ रखा है, तो ऑप्शन ए मेरे प्यारे बच्चों मेरा राइट आंसर है। और ये सवाल था मेरे दोस्तों SSC cgl mains 2019 का। मेरे दोस्तों ये सवाल है SSC cgl mains का, बहुत प्यारा सवाल है, ध्यान से देखिए। और ये सवाल है 2019 का, 19 या 18 में cgl mains का सवाल है। सवाल ने पूछा कि भाई इसमें नो टर्म से इसका आंसर बताइए। मेरे प्यारे बच्चों इसको जब सोल्व करोगे तो पॉइंट ऊपर जाएगा तो आएगा दस बटे दो, और दस बटे दो को काटोगे क्या आएगा पाँच, यानी ध्यान से समझोगे तो इसका उत्तर आएगा पाँच। ऐसे ये हो जाएगा सौ बटे दो, इसका उत्तर आएगा पचास, अगले का पाँच सौ, उससे अगले का पाँच हजार। यानी आप जैसे भी जितनी भी टर्म ले जाओ सभी में उत्तर ऐसे ही आगे बढ़ता रहेगा। तो ये पांच आएगा, फिर अगला ही पांच आएगा, यानी सारे डिजिट। पहली बात तो ये कि पांच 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 होंगे। तो मेरे प्यारे बच्चों ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, तो ये मेरा आंसर है। दूसरा, अगर मुझे नंबर ऑफ डिजिट भी काउंट करने हो तो पहले वाले में एक डिजिट था, दूसरे में दो डिजिट था, तो नौवे में नौ डिजिट बनेंगे, तो सबको जोड़ोगे तो आंसर में नौ डिजिट होंगे। आप चेक भी करेंगे तो एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, तो मेरे प्यारे बच्चों नौ ही डिजिट यहां बने जो मेरा आंसर हुआ। देखिए मेरे प्यारे बच्चों सेम यही सवाल रिवाइज किया इन्होंने, और इन्होंने रिवाइज किया कहां पे, रेलवे ग्रुप डी में ये सवाल पूछा गया। मेरे प्यारे बच्चों बस आप ये देखिए कि हमारी रेंज कहां से कहां तक है। अगर हमें simplification के सवाल अच्छे अच्छे एग्जाम में नहीं मिले तो छोटे छोटे जितने भी एग्जाम है सारे सवालों को रगड़ रहे हैं। इस सवाल पे फोकस करोगे मेरे बच्चे तो ये वाला उत्तर देगा पॉइंट चार, मतलब दस बटे चार, और दस बटे चार का मतलब पांच बटे दो, पांच बटे दो का मतलब दो पॉइंट पांच उत्तर आया। यानी पहले वाले का जो आंसर आएगा मेरे बच्चे वो दो पॉइंट पांच आएगा। आपने कहा बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट टाइम मेरे प्यारे बच्चों यहाँ क्या होगा, सौ बटे चार, सौ बटे चार कितना होगा, पच्चीस, तो उत्तर आएगा पच्चीस। बहुत सुंदर। अब यहां निकालोगे तो मेरे बच्चे हजार बटे चार, हजार बटे चार कितना आएगा, ढाई सौ। उससे अगले को सोल्व करोगे तो पच्चीस सौ, उससे अगले को सोल्व करोगे फिर पच्चीस सौ, मतलब पच्चीस हजार। और ऐसे ये कहानियां सेट होते होते चलती रहेंगी इनफाइनाइट टर्म, जितनी भी टर्म होंगी। जैसे इसने आठ टर्म है, मैंने आठ टर्म ले ली। तो पहली बात तो ये कि जब इसे जोड़ोगे तो आंसर में पॉइंट पांच आएगा, जिस भी ऑप्शन में पॉइंट पांच है वो मेरा आंसर, लेकिन सारे ही ऑप्शन में। अब अब इन्हें जोड़ोगे तो पांच दो सात आएगा, यहां पांच दो सात आएगा, यहां पांच दो सात आएगा, यहां पांच दो सात आएगा, नहीं हमेशा ही सात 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 चलता रहेगा शुरुआत में। तो मेरे बच्चे ये गलत है, केवल और केवल यही ऑप्शन ऐसा है जो मेरी वैल्यू को सेट कर रहा। मेरा एक ही विजन है कि मैं मेंस के हर बच्चे को बिल्कुल फ्री में कोचिंग दूं यहाँ पे, लेकिन मेंस वाले बच्चों की भी ये जिम्मेदारी है कि वो हर बच्चे तक मेरी वीडियो पहुंचाए, और जब आपका सिलेक्शन हो जाए तो हमें अप्रिसिएट, अगर उसको पसंद आए हमारा कंटेंट तो जरूर करे, है ना। ये बात समझ पाए मेरे बच्चे? बड़ी मेहनत लगती भाई इस क्वेश्चन को सेलेक्ट करना, ढूंढना, फिर बनाना। आइए जी देखिए मेरे दोस्तों, यहाँ है पी की पावर एक्स, आर की पावर वाई, एम के बराबर है, और यहाँ आर डब्ल्यू पी जेड। और हमसे जो सवाल पूछा हुआ है ना, एम और एन में कोई कुत्ता नहीं पूछ रहा सवाल, हमसे सवाल पूछ रहा है एक्स वाई डब्ल्यू जेड में। तो मेरे प्यारे बच्चों ये बताओ पी की वैल्यू यहाँ क्या होगी? तो आप कहेंगे सर पी की वैल्यू हो जाएगी आर की पावर वाई अपॉन एक्स।
और यहां से अगर हम देखें तो यहां मेरे प्यारे बच्चों P की वैल्यू क्या हो जाएगी, तो यहां P की वैल्यू हो जाएगी मेरे बच्चे R की वैल्यू W अपॉन Z। आपने कहा बिल्कुल ठीक है। तो मेरे बच्चे P की वैल्यू ये भी है और P की वैल्यू ये भी है, तो इसका मतलब ये दोनों वैल्यू बराबर है, और दोनों वैल्यू अगर ये बराबर है तो बेस सेम हो गया, पावर इक्वल हो गई, मतलब y by x basically बराबर हो जाएगा मेरे बच्चे w बाई जेड के, तो y z w x, तो y z w x, y z यहाँ है, डब्ल्यू एक्स यहाँ है, तो मेरे प्यारे बच्चों मेरा ऑप्शन ए करेक्ट है। ये सवाल है मेरे प्यारे बच्चों सी डी एस में 2020 का। आप मेरी बात समझ पाए? हाँ है ना, मजा आ रहा है भाई। सिलेक्शन हो तो अप्रिशिएट जरूर करने आना एक बार, क्योंकि हम भी इंतजार करते हैं हमारी मेहनत का फल मिले हमें। मेरे प्यारे बच्चों एसएससी सीपीओ 2022, उस समय पैसे में बिक मत जाना है। देखिए मेरे बच्चे, क्योंकि जब मैं फ्री पढ़ा रहा हूं तो आपने पैसा ही नहीं दिया बैच के लिए, तो फिर आपको भी ईमानदारी रखनी है। आइए देखिए मेरे बच्चे, और अगर आप ईमानदार हैं तो कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट में लिखिए कि हाँ मैं ईमानदार हूं, क्योंकि जैसी आपकी प्रवृत्ति होगी ना, ऊपर वाला फल भी आपको वैसा ही देगा। अगर आपकी आज प्रवृत्ति बेईमानी की है तो आपको फल भी ऐसा ही मिलना है, सिलेक्शन नहीं होना। प्रवृत्ति ईमानदार रहोगे तो हमेशा ईमानदारी का फल मिलेगा। देखो यार, ये दो की पावर x है, ये दो की पावर दो वाई, ये दो की पावर तीन जेड। तो आपने एक चीज नोटिस की कि x बराबर टू वाई बराबर थ्री जेड आ जाएगा। कैसे? दो की पावर तीन, दो की पावर दो, और यहां है मेरे बच्चे ये वाली कहानी, बिल्कुल ठीक है। अब मेरे बच्चों एक बात बताना, अगर मैं सबको दो से गुना कर दूं तो ये हो जाएगा दो एक्स, ये हो जाएगा चार वाई और ये हो जाएगा छह जेड, बिल्कुल ठीक है। तो दो एक्स की जगह छह जेड लिख सकते हैं, हाँ जी। फोर वाई की जगह भी छह जेड लिख देंगे, यहाँ पे भी छह जेड, तो one upon six z, one upon six z, one upon six z को जोड़ोगे तो ऊपर आ जाएगा थ्री अपॉन सिक्स जेड, तीन दूनी छह, तो आंसर आएगा मेरे बच्चे वन बाई टू जेड। लेकिन इससे आंसर नहीं निकलेगा क्योंकि जेड का मान चार आठ दो में कुछ भी हो सकता है भाई, नहीं निकाला जा सकता, यहां से तो उत्तर नहीं निकाला जा सकता, यानी हमें सोल्व करना पड़ेगा। अब ये बताइए, एक इक्वेशन यहां दे रखी है, x को मैं x ही मान लेता हूं या x को मैं थ्री जेड लिख देता हूं, y टू वाई बराबर थ्री जेड है तो y की वैल्यू कितनी आई, तीन बटे दो जेड, और z को मेरे बच्चे में z ले, यहां है दो सौ अट्ठासी। देखो भैया नौ से कट रहा, तीन तिया नौ, नौ तीय सत्ताईस, नौ दूनी अट्ठारह, बत्तीस दूनी चौंसठ, तो जेड क्यू बराबर चौंसठ, तो जेड की वैल्यू आई चार, और जेड की वैल्यू चार आई तो चार दूनी आठ, तो मेरे प्यारे बच्चों मेरा ऑप्शन आया वन बाई एट। हाँ अगर ऐसा होता ना कि यहाँ पंद्रह होता, यहाँ सात होता, यहाँ तीन होता, तो मैं कहता कि भाई आंसर दो का मल्टीपल होगा तो वन बाई एट, लेकिन ऑप्शन ऐसे है नहीं, तो मुझे सभी में छटनी करनी पड़ेगी। देखिए मेरे प्यारे बच्चों, ये सवाल है cgl mains का 2016 का, 2016 cgl mains का सवाल है। सवाल बहुत प्यारा है, ध्यान से देखिए।
भाई ए से लेके जेड तक के प्रोडक्ट को हमने नाम दिया है ए, और जेड से लेके ए तक के प्रोडक्ट को यानी उल्टी घातांक को हमने नाम दिया है क्यू। अब हमसे सवाल में क्या कह रहा है, कह रहा है भाई A B C D X Y Z इन सब का प्रोडक्ट जो है वो फिफ्टी फोर्थ रूट सिक्सटी फोर है, तो बताओ भाई पी क्यू का मान क्या होगा। तो मेरे प्यारे बच्चों इसका मतलब ये हुआ कि हमें इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है। जब मल्टीप्लाई करोगे पी क्यू, क्योंकि अल्टीमेटली हमें वैल्यू तो पी क्यू की निकालनी है, तो ए की पावर एक है या ए की पावर छब्बीस है, तो ये हो जाएगा ए की पावर सत्ताईस। ऐसे बी की पावर दो है, बी की पावर पच्चीस है, गुना करेंगे तो हो जाएगा बी की पावर सत्ताईस। यानी अल्टीमेटली अगर गेम देखोगे ना तो सारे में सत्ताईस ही बैठेगा, तो यहां आ जाएगा मेरे बच्चे जेड की पावर सत्ताईस। आपने कहा सर मामला तो सेट है, तो ये सत्ताईस इधर लेके आऊंगा तो ये आ जाएगा पी क्यू की पावर वन अपॉन ट्वेंटी सेवन, और ये वैल्यू आएगी मेरे बच्चे A B C D Z तक की। आपने कहा ठीक है, और ये वैल्यू किसके बराबर दे रखी है, इसके। ये वैल्यू दे रखी है मेरे बच्चे sixty four raise to power one by fifty five, one by fifty four. आपने कहा जी ठीक है। अब मेरे राजा पहले यहां तक की बात समझो, फिर आगे बताऊंगा। अब मेरे बच्चे हमें दोनों ही पावर 27 करनी चाहिए दोनों साइड, तो इधर 27 करेंगे तो ये हट जाएगा और इधर 27 दूनी चौवन आएगा, तो यहां P into Q इसकी वैल्यू आ जाएगी चौसठ की पावर एक बटे दो, यानी चौसठ का वर्गमूल यानी आठ। तो मेरे प्यारे बच्चों P into Q का मान आ गया आठ। बताइए मजा आया कि नहीं आया? सवाल की रेंज देख के बढ़िया लग रहा कि नहीं लग रहा? हर एक सवाल को खुद करिए मेरे प्यारे बच्चों। पूरे क्लास नोट्स आपको हैंड रिटन मिलने लग रहे हैं। जैसे ही आपका मेंस नजदीक आएगा उस समय मैं क्या करूंगा, ये सारे के सारे क्लास नोट्स प्रिंटेड फॉर्म में आपको एक साथ प्रोवाइड करा दूंगा। उससे फायदा क्या होगा कि जैसे ही आपका मेंस के 20 दिन रहेंगे, 20 से 25 दिन, बल्कि मैं कह रहा हूं जिस दिन मेंस के 30 दिन रहेंगे उसी दिन मैं क्लास नोट्स एक साथ प्रिंटेड फॉर्म में आपको निकाल दूंगा। फिर आपने क्या करना है, आंख बंद करके मॉक टेस्ट लगाने हैं। मॉक टेस्ट भी मैं ही आपको प्रोवाइड कराऊंगा, है ना। तीस मॉक टेस्ट प्रोवाइड करूंगा जब आखिरी तीस दिन पेपर के रह जाएंगे। तब तक लगभग लगभग कोशिश ये रहेगी कि पूरा सिलेबस खींचा जाए लंबी लंबी क्लासें चला के, और फिर मेरे बच्चे असली जीवन में आपके मजा आएगा। वहां जब आप मॉक टेस्ट करेंगे और वहां कहीं उलझेंगे तो तुरंत क्लास नोट्स खोलना है, देखना क्या क्या सवाल थे। तो ये मेरे प्यारे बच्चों आपको सबसे बड़ा मजे वाला काम आएगा। आइए देखिए मेरे प्यारे बच्चों, ये सवाल है हमारा एसएससी सीपीओ का, बेसिक सा सवाल है, उठाना है कैसे। देखिए ये वन अपॉन सब सब कुछ नहीं बल्कि वन प्लस है, तो मेरे बच्चे यहाँ वन बाई थ्री, तो एक यहाँ रखिए तीन यहाँ। उसके बाद मेरे बच्चे दो पाँच एक एक से गुना करना है, दो पाँच एक एक से गुना करना है, दो तिया छः, छः और एक सात, पाँच सात पैंतीस, पैंतीस और तीन अड़तीस, एक अड़तीस, अड़तीस में सात जोड़ा पैंतालीस, एक पैंतालीस, पैंतालीस में अड़तीस जोड़ा मेरे बच्चे तिरासी, तो यहाँ आंसर आएगा तिरासी बटे पैंतालीस, क्योंकि पहले से ही ये वन प्लस में था। तो अब देखते तिरासी बटे पैंतालीस कौन सा, ये साफ दिखाई दे रहा है मेरे बच्चे, ऑप्शन डी यहाँ आंसर है। मैं फिर भी आपको ये कहूँगा मेंस वाले बच्चे सीधा सीधा करा करें, ज़्यादा आसान होगा कैलकुलेट करना। देखिए मेरे प्यारे बच्चों, ये सवाल है cgl mains 2022 का। मैं इसे ट्रिक से भी बताऊं लेकिन सिंपल ही करते हैं। तीन दूनी छः और एक सात बटे तीन। अब सात नीचे रह जाना राजा और तीन पलट के ऊपर, तो सात एकम सात और तीन दस बटे सात आया। दस मेरे बच्चे नीचे सात ऊपर। अब यहाँ देखिए दस चौक चालीस, चालीस में चौदह गया छब्बीस बटे दस, तो दस ऊपर आया और मेरे बच्चे नीचे आ गया छब्बीस। छब्बीस से कम छब्बीस में से दस गया सोलह बटे छब्बीस, तो ये वाली वैल्यू मेरे प्यारे बच्चों सोलह बटे छब्बीस आई। अब आते हैं आगे, पहले ऑफ सोल्व होगा तो चार दूनी आठ, भैया दो बटे तीन है, ऑफ का मतलब गुना, चार दूनी आठ एक नौ बटे चार, तो मेरे बच्चे इसे काटोगे आया तीन बटे दो। अब डिवाइड को पंद्रह बटे सोलह, डिवाइड को मेरे बच्चे इंटू बनाएंगे तो हो जाएगा दो बटे तीन। आपने कहा बिल्कुल ठीक है सर, डिवाइड को इंटू बनाएंगे, देखिए इसे दो बटे तीन गुना में चार दूनी आठ एक नौ बटे चार था, दो दूनी चार तीन तीन नौ, तीन बटे दो आया, इसे पलटेंगे तो आएगा दो बटे तीन। अब मेरे प्यारे बच्चों माइनस तीन और चार सात, और यहां देखें तो तीन का क्यूब सत्ताईस और चार का क्यूब चौंसठ, तो सात चार ग्यारह, छः दो आठ और एक नौ, इक्यानवे। पहले इतनी बात समझो। अब मेरे प्यारे बच्चों देखिए सोलह से सोलह काटा हमने, तीन से काटा पाँच, दो से काटा तेरह, तो मेरे राजा यहाँ तेरह है यहाँ इक्यानवे, तो एलसीएम आया इक्यानवे, तो तेरह सात इक्यानवे, सात पाँच पैंतीस, पैंतीस में से सात गया अट्ठाईस बटे इक्यानवे मेरा राइट आंसर। अब सात से काटेंगे सात चौक अट्ठाईस, सात तेरह इक्यानवे, चार बटे तेरह मेरा राइट आंसर होगा, यानी ऑप्शन डी। क्लियर है मेरे बच्चे? आइए देखिए यार, ये सवाल है मेरे प्यारे बच्चों एसएससी सीपीओ 2021 का। सवाल में कह रहा है जी ए बी और सी की वैल्यू कंपैरिजन करके निकालिए और फिर यहां वैल्यू रख के आंसर बताइए क्या होगा। देखिए मेरे प्यारे बच्चों, ये सवाल है एसएससी सीपीओ 2021 का, थोड़ा ठीक सवाल है। इसमें एक छोटा सा चेंज कर दिया सवाल में। अभी तक ऐसे जितने भी सवाल आज तक देता है हमेशा यहाँ सी प्लस समथिंग लिखता था, पहली बार ऐसा हुआ कि यहाँ सी माइनस लिख दिया। तो आपने कुछ नहीं करना, जैसे कर रहे थे वैसा ही करना है। तिरपन को पैंतालीस से भाग देना है, पैंतालीस से भाग देंगे मेरे बच्चे, पैंतालीस से कम पैंतालीस बचा आठ, फिर आठ को यहीं रखिए, पैंतालीस यहाँ लाइए, आठ पाँच चालीस, बचा कितना जी पाँच। इससे आगे मत जाइए, ये तो हो गया ए और ये हो गया बी। अब अब मेरे प्यारे बच्चों सच मायने में अगर आप बात को समझने जा रहे हैं, अगर आप इतनी बात को यहां तक समझेंगे तो अब ये बचेगा आठ को पांच से भाग देना है। तो आठ को जब पांच से भाग दोगे ना तो ये वाली कहानी आ जाएगी आठ बटे पांच। अगर इसको ब्रेक करना होता तो मैं लिख देता ए पांच एकम पांच, अब पांच यहीं रखता, आठ यहां लाता, तो पांच एकम पांच, आठ में पांच क्या मेरे बच्चे तीन। तो इसे मैं लिख देता कि एक जमा तीन बटे पांच, फिर मैं कंपेयर कर लेता सी को वन मान के। लेकिन यहां गड़बड़ क्या हो रखी है कि उसने माइनस में लिया है, तो करना क्या है कि माइनस टू बाई फाइव को इधर ले जाएंगे तो हो जाएगा आठ बटे पांच जमा दो बटे पांच यानी दस बटे पांच। दस को पांच से काटा दो, तो सी का मान आ गया मेरे बच्चे दो। अब यहां कंपेयर करेंगे तो मेरे बच्चे ए की वैल्यू कितनी एक है, बी की वैल्यू कितनी मेरे बच्चे पांच, और सी की वैल्यू कितनी दो, दो तीन छः, छः चार दस, दस में पांच गया पांच। तो मेरे प्यारे बच्चों ऑप्शन सी यहां पे मेरा करेक्ट आंसर है। मेरे प्यारे बच्चों ये सवाल है सीडीएस 2024 का। इस सवाल में आंख बंद करके क्या करना है, नौ सौ बहत्तर को भाग देना है मेरे प्यारे बच्चों 421 से। 421 से भाग देंगे, दो पे जाएगा भाई, तो दो एकम दो, दो दूनी चार, दो चौक आठ। आपने कहा जी मामला यहाँ तक सेट है। दो में दो गया शून्य, सात में चार गया तीन, नौ में आठ गया एक, एक सौ तीन। अब मेरे बच्चे चार सौ इक्कीस यहाँ लाएंगे। अब तीन पे जाएगा तो तेरह तीन उनतालीस, तीन सौ नब्बे, यह आया मेरे बच्चे इकतीस। अब एक सौ तीस यहाँ आएगा, चार एकम चार, चार तीन बारह, यह आया छः। अब मेरे बच्चे इकतीस यहाँ लिखेंगे, छः पाँच तीस, तो राजा बाबू रिमाइंडर आ गया एक, जो हमें चाहिए था। तो मेरे प्यारे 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 बच्चों ए का मान है दो, बी का मान है तीन, सी का मान है चार, डी का मान है पाँच और मेरे बच्चे ई का मान है छः। कह रहा जी इन सबकी गुना करो, तो देखो यार छः पाँच तीस, तीस चौके एक सौ बीस, एक सौ बीस तीन तीन सौ साठ, तीन सौ साठ दूनी सात सौ बीस। तो मेरे प्यारे बच्चों इन सब का जो मल्टीप्लिकेशन आएगा वो आएगा सात सौ बीस। मेरे दोस्तों ये सवाल है SSC CGL mains 2020 का। <coughs> देखिए यार दोस्त, बेस यहाँ पे भी दो बटे तीन है, बेस यहाँ पे भी दो बटे तीन है, तो इन सारी पावर का जो मल्टीप्लिकेशन होगा यानी तीन गुना two x plus three into में माइनस थ्री बाई फोर, ये मेरे प्यारे बच्चों बराबर होगा दो बटे तीन गुना थ्री एक्स प्लस सेवन माइनस सिक्स बाई फाइव इसके। अब आइए दोस्तों कैसे कंट्रोल किया जाए सवाल पे। <coughs> माफ करिएगा, देखिए यार माइनस से तो माइनस गया, आपने कहा सर मामला सेट है, सर तीन से काटेंगे तो तीन दूनी छः आया, ये बात भी सही है यार। अब अब देखो मेरे बच्चे, पांच तीय कितना हुआ जी पंद्रह, पंद्रह को तीन से गुना किया पैंतालीस, पैंतालीस को दो से गुना किया तो पैंतालीस दूनी नब्बे एक्स जमा एक सौ पैंतीस। मेरे बच्चे यहाँ है चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह तीय अड़तालीस एक्स है ना, और सोलह साते एक सौ बारह। एक बार देखो ये कैलकुलेशन करेक्ट है क्या। अब मेरे बच्चे देखो अड़तालीस नब्बे में से घटाएंगे तो बचेगा बयालीस एक्स, और एक सौ पैंतीस उधर लेके जाएंगे मेरे प्यारे बच्चों तो ये होगा माइनस का तेईस। तो मेरे बच्चे बयालीस एक्स की वैल्यू आ गई माइनस तेईस, बयालीस एक्स की जगह माइनस तेईस रखेंगे, माइनस माइनस प्लस तेईस दो पच्चीस, आंसर आएगा मेरे बच्चे पांच। देखिए मेरे प्यारे बच्चों यहाँ माइनस की सीक्वेंस है तो करना क्या है, इसके दो टुकड़े करो जिनका डिफरेंस एक हो, तो छह और सात। तो मेरे बच्चे माइनस का है तो छोटे वाली वैल्यू। अब x की वैल्यू क्या है जी छह, तो छह के दो टुकड़े करिए तो दो और तीन, तो मेरे बच्चे प्लस की सीरीज है तो बड़े वाला टुकड़ा यानी तीन हुआ। अब मेरे बच्चे y की वैल्यू आ गई तीन, x की वैल्यू थी छह, अब y की वैल्यू तीन मैं यहां रख रहा हूं, और तीन कितनी बार हो रखा है जी, इन्फिनाइट हो रखा है, तो अगर अनंत तक हो रहा है तो मेरे बच्चे सभी का आंसर भी कितना आएगा तीन। अब कह रहा है जी गुना करो, तीन तीन नौ, नौ छह चौवन, तो मेरे प्यारे बच्चों मेरा राइट आंसर आएगा फिफ्टी फोर। ये है S B I P O का सवाल। मेरे प्यारे बच्चों इतनी मेहनत जो कर रहे हैं आप रेंज देख रहे होंगे कहाँ कहाँ से सवाल पिक करके ला रहे हैं, आपको पढ़ने में भी मजा आएगा, समझने में भी चीजें मजा आएगा। देखिए यार सवाल आसान है, इसके दो टुकड़े करेंगे चार और पांच, प्लस का है तो बड़ा आंसर यानी x की वैल्यू पांच है। अब यहाँ रख देंगे पांच का क्यूब एक सौ पच्चीस, पांच का वर्ग पच्चीस और पांच दूनी दस, तो मेरे बच्चे डेढ़ सौ और दस एक सौ साठ, एक सौ साठ को आठ से भाग देंगे बीस, मेरा आंसर आ गया। ये है मेरे बच्चे एसएससी सीएचएसएल मेंस का सवाल। आप देख रहे हैं कितने आसान आ रहे हैं, लेकिन भैया आपके इतने पैसे आ रहे हैं हराम के, क्या आप मेंस का बैच खरीद रहे हो पैसे देके, जबकि मैं यहाँ फ्री में पढ़ा रहा हूँ, और आपसे वीडियो लाइक नहीं होती, वीडियो शेयर नहीं होती, कमेंट नहीं होते। हाँ लेकिन माँ बाप के पैसे ऐसी जगह लगा दोगे जहां फालतू जहर सवाल हो रहे हैं जिनका कोई रिलेवेंस नहीं है एग्जाम से। देखिए मेरे बच्चे अगर यह चौदह नहीं होता तो हमारे पास डायरेक्ट ट्रिक थी कि x raise to power two raise to power n और ऊपर two raise to power n minus one, लेकिन यहां मेरे बच्चे इस बार दे रखा है इसने फोर्टीन। अब क्या किया जाए जी, अब चीजों को दिमाग दौड़ाया जाए। ये x की पावर m, इसे सोल्व करोगे मेरे बच्चे तो यहां तक की वैल्यू क्या आएगी, तो आप कहोगे यहां तो एक और एक दो बार आ रखा है, तो x की पावर दो की पावर दो यानी चार, और चार में एक गया तीन, तो ये वाली वैल्यू आएगी सर x की पावर तीन बटे चार, और यहां क्या है x की पावर एक, तो x की पावर एक और यहां आएगा x की पावर तीन बटे चार, जोड़ेंगे तो चार कम चार तीन सात बटे चार, तो ये आया x की पावर सात बटे चार, और पूरे का फोर्टीन्थ रूट है यानी एक बटे चौदह। तो देखो मेरे बच्चे सात दूनी चौदह, तो आप नोटिस करेंगे कि x की पावर m बराबर आ रहा है x की पावर एक बटे आठ, तो मेरे प्यारे बच्चों m का मान आ गया एक बटे आठ, यानी ऑप्शन ए। और ये सवाल है यूपी ट्रिपल एससी का, यूपी ट्रिपल एससी में पूछा हुआ सवाल। देखिए मेरे प्यारे बच्चों एक बात समझिए, ये सवाल है एफ कैट का, लेकिन मैं जानता हूं आपके पास पैसा बहुत है, है? आप कहोगे बार बार कह रहा हूं, बार बार इसलिए कह रहा हूं कि खुद जाग चुके हो, किसी और को भी जगाओ, तभी कोई आज आपके लिए जाग के पढ़ा रहा है। मेरे बच्चे एक बात समझो, चार सौ बानवे एकम गुना तीन करेंगे, मतलब चार सौ बानवे एकम चार सौ बानवे जमा तीन चार सौ पिचानवे, ये आया मेरे बच्चे चार सौ पिचानवे बटे चार सौ बानवे। ये तो तय है कि ये इससे काटेगा नहीं, इन सबका जोड़ करोगे तो ये जीपी बनेगी, ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन आपने कहा, तो जो ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन बनेगी उसका जो जोड़ आएगा वो हर हाल में चार सौ बानवे को काटेगा ही काटेगा, अगर नहीं काटेगा तो आंसर पॉइंटों में आता। तो इसका मतलब जो भी मेरा आंसर आएगा वो चार सौ पिचानवे का मल्टीपल हो सकता है। चार सौ पिचानवे किससे भाग जा रहा है, पांच से, पांच निन्यानवे, और निन्यानवे क्या होता है ग्यारह गुना नौ, नौ गुना ग्यारह। तो मेरे प्यारे बच्चों जो भी मेरा आंसर होगा वो नौ से ही भाग जाएगा, ग्यारह से ही भाग जाएगा। अब देखिए पांच से तो सारे भाग जा रहे हैं, इसलिए मैंने नौ ग्यारह चुना, नौ से ही भाग जा रहा, ये नौ से नहीं जा रहा, ये नहीं जा रहा, ये भी नौ से नहीं जा रहा, तो ऑप्शन ए डायरेक्ट मेरा आंसर। डिटेल करते तो ये जीपी है, तो मेरे बच्चे सम ऑफ एट टर्म का फार्मूला हो जाता A into R raise to power N minus one upon R minus one. ये मेरे प्यारे बच्चों मेरा सूत्र हो जाता। तो यहाँ पे कितनी टर्म्स है, आठ, तो आठ तीन की पावर आठ माइनस एक बटे तीन में एक गया दो, सोल्व करेंगे आंसर निकाल लेंगे। तो चलिए मेरे प्यारे बच्चों आज के लिए इतना ही रखते हैं। आज आपके साथ मैंने चार बजे आके मेरे चैनल पे एक अनाउंसमेंट भी की थी, आप उसको देख लिया करो भाई। मेरे दोस्तों हमने एक नई बुक लॉन्च की है जिसका नाम है SSC CGL mains 2014 top 100 book. ये एरो जो दिखाई दे रहा है आपको, ये एरो सीधा सीधा आपको बता रहा है कि आपका धीरे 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 लेवल ऊपर होता रहेगा और आपका सिलेक्शन हो जाएगा। मेरे प्यारे बच्चों ये स्पेशल एडिशन है जो आप लोगों के लिए मेंस के लिए निकाला गया है।
आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट ये बुक व्हाट्सएप पे जाइए, फ्री ऑफ कॉस्ट आप इसको लीजिए। लेकिन अगर आपको इसका प्रिंटेड फॉर्मेट चाहिए तो मेरे बच्चे मात्र एक सौ निन्यानवे रुपये में ये बुक अवेलेबल है, और वो भी अमेजन पर आप जाएंगे एक सौ निन्यानवे रुपये में बुक आपको अवेलेबल हो जाएगी। दूसरा मेरे प्यारे बच्चों, करियरवेल आपके लिए ये काम लगातार करता आया है और आगे भी लगातार करता रहेगा, क्योंकि करियरवेल का मतलब ही सिलेक्शन है और सिलेक्शन का मतलब ही करियरवेल है, ऐसी हमारी धारणा है और इसी धारणा को सिद्ध करने के लिए मेरे प्यारे बच्चों हम लगातार काम करते रहते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, करियरवेल आपके जीवन में रोज नई से नई ऊंचाइयां लाए, इसी प्रयास में हम लगे रहते हैं। और इसी प्रयास में मेरे प्यारे बच्चों मेरा हर महीने सात तारीख को एक नया बैच आता है, मैथ स्पेशल बैच, जिसमें फाउंडेशन प्लस सिलेक्शन दोनों क्लासें होती हैं। और एक तारीख को मेरे प्यारे बच्चों मेरी वीओडी बैचेज रहते हैं। तो आप नए बच्चों को इस बारे में भी रिकमेंड कर सकते हैं अगर आपको मेरा पढ़ाया हुआ कंटेंट अच्छा लगता है। Thank you मेरे बच्चे, thank you.